नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। इस लेक्चर में हम SA 560, 570 और 580 का डिटेल में रिवीजन करेंगे। सबसे पहले अपना SA 560, इसका नाम क्या देखो, सब्सिक्वेंट इवेंट, सब्सिक्वेंट इवेंट। तो इस स्टैंडर्ड में हम सब्सिक्वेंट इवेंट के बारे में जानेंगे। अब ये जो SA 560 है, ये ए कैटेगरी का स्टैंडर्ड आपका, ए कैटेगरी का। अब देखो, इस सब्सिक्वेंट इवेंट को समझने से पहले हमें कुछ बेसिक बातें देखनी होंगी, कुछ डेट्स के बारे में जानना पड़ेगा। तो आज जाओ देखते रहो उनको। सबसे पहले ये डेट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट बताओ, डेट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होती है? सब जानते हैं, 31 मार्च। क्या होती है? 31 मार्च। अब देखो एक इस फोर्थ नंबर वाली डेट देखो क्या है, डेट ऑफ एजीएम। ये क्या है? Date of annual general meeting. क्या है? Date of annual general meeting. क्या लिखी हुई है? 30 सितंबर। इसका मतलब ये नहीं है कि 30 सितंबर को एनुअल जनरल मीटिंग होगी, इसका मतलब है कि लेट से लेट, लेट से लेट क्या होनी चाहिए, जो एनुअल जनरल मीटिंग है वो कब तक हो जानी चाहिए? 30 सितंबर तक हो जानी चाहिए। तो लेट से लेट कब तक हो जानी चाहिए एजीएम? 30 सितंबर तक। अब देखो इस एजीएम में क्या होता है, इस एनुअल जनरल मीटिंग में क्या होता है, इस एजीएम के अंदर क्या होता है, एंटिटी के जो अप्रूव्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं, एक तो अप्रूव्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट और साथ ही साथ ऑडिटर की रिपोर्ट इस एजीएम में इश्यू करी जाती है, मतलब यूजर्स के सामने रखी जाती है, शेयर होल्डर्स के सामने रखी जाती है। इस एजीएम में क्या होता है, एंटिटी की क्या अप्रूव्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, एंटिटी की अप्रूव्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट और ऑडिटर की रिपोर्ट यूजर्स के सामने, जो शेयर होल्डर्स उनके सामने रखी जाती है। यानी बाकी जितने भी काम होंगे ना वो इन दोनों डेटों के बीच में ही होंगे। किस किस के बीच में? डेट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट और डेट ऑफ एजीएम। जहां पे डेट ऑफ एजीएम की लास्ट डेट क्या है? 30 सितंबर। अब देखो सेकंड डेट, ये क्या है? Date of approval of financial statement. अब एंटिटी ने अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो बना ली थी एंटिटी कब? 31 मार्च के लिए, 31 मार्च को। अब इनका क्या होता है? अप्रूवल भी होता है। ये क्या किए जाते हैं? अप्रूव भी करे जाती है। जो फाइनेंशियल फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा अप्रूव भी किए जाते हैं। अप्रूव करने का मतलब क्या है, ये बोल देती है एंटिटी की यही हमारे क्या है एकदम फाइनल क्या है, फाइनल फाइनल फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, अब इनमें हम कुछ भी चेंजेस नहीं करेंगे। ये होता है अप्रूवल का मतलब, वो अप्रूव कर देते हैं ये हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, ये हमने एकदम अच्छे से चेक भी कर लिए, इसमें हम कुछ भी अब चेंजेस नहीं करेंगे। ये होता है अप्रूवल का मतलब। तो ये होती है date of approval of financial statement. तो ये कब तक करनी रहती है? इन दोनों डेट के बीच में एक कंप्लीट कर लेनी रहती है। अप्रूवल कब तक कर लेना रहता है? इन दोनों डेट के बीच में। कौन कौन सी डेट? 31 मार्च और डेट ऑफ एजीएम, इन दोनों के बीच के अंदर ही क्या कर लेना रहता है, एंटिटी को अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट का अप्रूवल करवा लेना होता है। कहाँ पे? बोर्ड मीटिंग के अंदर। अब आई date of auditors report. Date of auditors report यह है मतलब कौन से दिन ऑडिटर अपनी रिपोर्ट को साइन करेगा। इसका मतलब क्या है, कौन से दिन ऑडिटर अपनी रिपोर्ट को साइन करेगा। तो ये होती है, ये जो डेट होती है ना, ये डेट कभी भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट की अप्रूवल डेट से पहले नहीं हो सकती। ये जो डेट ऑफ ऑडिटर्स रिपोर्ट है, ये डेट कभी भी date of approval of financial statement से पहले नहीं हो सकती। आप बोलोगे सर ऐसा क्यों, ऐसा क्यों कि भाई ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट की डेट से पहले नहीं हो सकती, ऐसा क्यों? देखो ऑडिटर का काम क्या है, ऑडिटर का काम है फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे अपने ओपिनियन देना कि एंटिटी के financial statement true and fair view दे रहे हैं कि नहीं दे रहे। अब बताओ, जब तक एंटिटी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट अप्रूव ही नहीं हुए कि यही हमारे फाइनल फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, तब तक अपनी ऑडिटर अपनी ऑडिट रिपोर्ट कैसे साइन कर सकता है। इस कारण से बोला गया कि ऑडिटर की जो डेट की रिपोर्ट है, ऑडिटर रिपोर्ट की जो डेट है, ऑडिटर रिपोर्ट की जो डेट है वो कभी भी अप्रूवल ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट की डेट से पहले नहीं हो सकती।
अभी जनरली ये जो डेट होती है ना, देखो ये वाली जो डेट कौन सी, date of auditor report, generally कौन सी डेट होती है? जनरली जो date date of approval financial statement की होती है वही डेट होती है। जैसे हमारे एग्जाम्पल में लो, हमारे एग्जाम्पल में थर्टी फर्स्ट में क्या है, थर्टी फर्स्ट में क्या है, थर्टी फर्स्ट में को एंटिटी ने अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट अप्रूव करवा लिए। एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं कि एंटिटी ने अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बताओ कब अप्रूव करवा लिए, थर्टी फर्स्ट में को अप्रूव करवा लिए। तो ऑडिटर क्या करेगा, ऑडिटर अपनी रिपोर्ट को भी कब साइन कर देगा, थर्टी फर्स्ट में को ही साइन कर देगा। जनरली ऐसा ही होता है। हाँ, कभी कभी हो सकता है कि ऑडिटर पाँच दिन बाद कर दिया, दस दिन लगा दिया, इस तरह से। तो ये डेट होती है, date of financial statement, date of approval of financial statement. पहले एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट की डेट कौन सी थी, थर्टी फर्स्ट मार्च, लेकिन एंटिटी क्या करवाती है, उनका अप्रूवल करवाती है, किससे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से। वो अप्रूव करते हैं, कहाँ पे, बोर्ड मीटिंग में अप्रूव करते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट को। उसके बाद ही ऑडिटर क्या कर सकता है, अपनी रिपोर्ट दे सकता है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अप्रूवल के बाद ही ऑडिटर अपनी रिपोर्ट दे सकता है। लेकिन ये सारे काम, ये दोनों काम कब तक हो जाने चाहिए, एजीएम से पहले हो जाने चाहिए। एजीएम से पहले क्यों हो जाने चाहिए, क्योंकि अप्रूव्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट और ऑडिटर की रिपोर्ट, ये दोनों ये दोनों क्या करे जाएंगे, एजीएम के अंदर इश्यू करे जाएंगे, एजीएम के अंदर शेयर होल्डर्स के सामने रखे जाएंगे। इस कारण से ये दोनों काम एजीएम से पहले हो जाने चाहिए। बस ये आपको समझना जरूरी था। तो ये हो गए कुछ बेसिक बातें डेट्स के बारे में हमने देख लिया। अब आते हैं सब्सिक्वेंट इवेंट। ये क्या होता है ऑडिट में, देखो सब्सिक्वेंट इवेंट की डेफिनेशन क्या दी कि मान लो थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद वो डेट ऑफ ऑडिटर रिपोर्ट तक अगर कोई ऐसा इवेंट हो जाता है, थर्टी फर्स्ट मार्च और up to date of auditor report के बीच में अगर ऐसा कोई इवेंट हो जाता है जिससे कि जिससे कि क्या हो जाए, मैनेजमेंट को मैनेजमेंट को अपनी थर्टी फर्स्ट अपनी बैलेंस शीट में एडजस्टमेंट करने पड़ जाएं या फिर उसमें डिस्क्लोजर देना पड़ जाए, उन्हें क्या बोला जाता है, सब्सिक्वेंट इवेंट। कि थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर के up to date of auditor report, जब तक ऑडिटर अपनी क्या देता है, ऑडिट रिपोर्ट देता है, उनके बीच में उनके बीच में ऐसा कोई इवेंट हो जाता है, उनके बीच में ऐसा कोई इवेंट हो जाता है जिससे कि क्या करना पड़ जाए, किसको, मैनेजमेंट को, जिससे कि मैनेजमेंट को अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एडजस्टमेंट करना पड़ जाए या फिर कुछ डिस्क्लोजर देने पड़ जाए, उन्हें क्या बोला जाता है, उन्हें बोला जाता है क्या, सब्सिक्वेंट इवेंट। अभी सब्सिक्वेंट इवेंट टू टाइप के होते हैं, एडजस्टिंग इवेंट और नॉन एडजस्टिंग इवेंट। ये सारी बातें आप कहाँ देखते हो, आपके एफ आर सब्जेक्ट में आप देखते हो। आप एफ आर सब्जेक्ट में अच्छे से देखते हो कि एडजस्टिंग इवेंट क्या होते हैं, नॉन एडजस्टिंग इवेंट क्या होते हैं। फिर भी थोड़ा सा बता देता हूँ। एडजस्टिंग इवेंट क्या होते हैं, एडजस्टिंग इवेंट क्या होते हैं, ऐसे इवेंट ऐसे इवेंट जिनकी कंडीशन थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले एग्जिस्ट करती थी। कब से पहले, थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले, मतलब डेट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट से पहले एग्जिस्ट करती थी। लेकिन क्या हुआ, थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद उन कंडीशन के रिगार्डिंग एविडेंस मिल गई, उन कंडीशन के रिगार्डिंग क्या हो गया, एविडेंस मिल गई, उन्हें बोला जाता है एडजस्टिंग इवेंट। जैसे एक एग्जांपल ले लेता हूँ, वैसे तो ये आप एफ आर में डिटेल में पढ़ते हो, एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ। मान लो क्या हुआ था एंटिटी में, थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले एंटिटी का क्या था, जो स्टॉक था ना, उसमें आग लगने के कारण पूरा जल गया था। एंटिटी का स्टॉक आग लगने की वजह से जल गया था। और तो एंटिटी ने क्या करवा रखा था, उसका उसका एंटिटी ने उस स्टॉक का इंश्योरेंस करवा रखा था। तो एंटिटी ने क्लेम मांग लिया। तो एंटिटी क्या कर रही है, क्लेम तो मांग लिया एंटिटी ने, तो एंटिटी कंटिजेंट एसेट दिखा रही है, कंटिजेंट एसेट दिखा रही है मान लो ट्वेंटी लाख की, क्या दिखा रही है, कंटिजेंट एसेट दिखा रही है ट्वेंटी लाख की, इसका डिस्क्लोजर दे रखा है एंटिटी ने ट्वेंटी लाख की। लेकिन क्या हुआ, थर्टी, ये थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद क्या हुआ, आफ्टर थर्टी फर्स्ट मार्च क्या हुआ, एंटिटी को वास्तव में क्लेम मिल गया, एंटिटी को वास्तव में क्लेम रिसीव हुआ, वास्तव में एंटिटी को क्या हो गया, इंश्योरेंस कंपनी से वास्तव में क्लेम रिसीव हो गया। वो कितना हुआ, लेकिन फिफ्टीन लाख का ही हुआ। एंटिटी ने कंटिजेंट एसेट कितनी दिखाई दी, ट्वेंटी लाख की, वास्तव में क्लेम कितना मिला, फिफ्टीन लाख का। अब ये बात का पता चली हमें थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद। लेकिन बताओ जो आग लग गई थी वो कब लग गई थी, थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले लग गई थी, मतलब कंडीशन पहले से एग्जिस्ट करती थी, लेकिन उसके रिगार्डिंग एविडेंस हमें कब मिल गई, थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद। तो ये होते हैं एडजस्टिंग इवेंट। तो अब बताओ एंटिटी क्या कर देगी, जो अपना कंटिजेंट एसेट का अमाउंट दिखा रही है ट्वेंटी लाख का, उसको क्या दिखा देगी, फिफ्टीन लाख का दिखा देगी, इस तरह से। तो ये होते हैं एडजस्टिंग। अब आए नॉन एडजस्टिंग इवेंट। ये नॉन एडजस्टिंग इवेंट क्या होते हैं, ऐसे इवेंट जिनकी थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले कोई कंडीशन एग्जिस्ट नहीं करती थी, ऐसे इवेंट जिनकी थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले कोई कंडीशन एग्जिस्ट नहीं करती थी, लेकिन लेकिन मान लो उनका डिस्क्लोजर करना जरूरी है, मैनेजमेंट को लगता है इनका डिस्क्लोजर करना जरूरी है। क्यों जरूरी है, क्योंकि इवेंट क्या है, मटेरियल नेचर क्या है, ये इवेंट क्या है, मटेरियल नेचर क्या है, तो इनका क्या किया जाता है, डिस्क्लोजर दे दिया जाता है। ऐसे इवेंट का क्या दे दिया जाता है, डिस्क्लोजर दे दिया जाता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर, सिर्फ डिस्क्लोजर दिया जाएगा। एग्जाम्पल ले लूँ, ये आग लगने वाले ले तो मान लो थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले कुछ नहीं होता, लेकिन थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद क्या हुआ, आग लग गई, उसकी वजह से स्टॉक जल गया। तो ये क्या हुआ, एक मटेरियल इवेंट हो गया जो बताना जरूरी है। अब बताओ कि इसकी कंडीशन पहले से एग्जिस्ट करती थी क्या, क्या थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले एंटिटी को पता था कि मेरे यहाँ पे आग लगेगी और मेरा स्टॉक डिस्ट्रॉय हो जाएगा? पता है, कुछ नहीं पता था। तो ये क्या है, नॉन एडजस्टिंग इवेंट, क्यों यहाँ पे कोई कंडीशन एग्जिस्ट नहीं करती थी, तो उनका क्या दिया जाता है, डिस्क्लोजर दिया जाता है। डिस्क्लोजर क्यों दिया जाता है, कुछ मटेरियल इवेंट होते हैं, इस कारण से डिस्क्लोजर दिया जाता है। तो हो गए सब्सिक्वेंट, ये इन्हें बोला जाता है सब्सिक्वेंट इवेंट। अब देखो इसमें एक स्पेशल सब्सिक्वेंट इवेंट और पढ़ेंगे हम कि अगर मान लो ऑडिटर को कोई इवेंट कब पता चलता है, डेट ऑफ ऑडिटर रिपोर्ट के बाद, जब ऑडिटर अपनी रिपोर्ट भी दे देता है, साइन कर देता है, उसके बाद पता चलता है, तो उनका क्या किया जाएगा, तो इनको डिटेल में हम बाद में देखेंगे। अभी तो बस इतना समझ लो कि सब्सिक्वेंट इवेंट वगैरह क्या होते हैं, हमने देख लिया कि एक एडजस्टिंग इवेंट होते हैं और एक नॉन एडजस्टिंग इवेंट। अब आ जाओ आगे, अब आगे आ जाओ। अब देखो नेक्स्ट टॉपिक है अपना इवेंट्स और occurring between date of financial statement and date of auditor report. देखो अभी तक तो हमने क्या पढ़ा, अभी तक तो हमने देखा है कुछ डेट्स के बारे में देखा, फिर हमने सब्सिक्वेंट इवेंट की डेफिनेशन देखी, और कुछ नहीं किया हमने, हमने सिर्फ सब्सिक्वेंट इवेंट की डेफिनेशन देखी है, कुछ डेट्स के बारे में समझा है जिससे कि ये स्टैंडर्ड हमें समझ आ जाए। लेकिन अभी तक तो हमने कुछ किसी का काम ही नहीं देखा कि ऑडिटर को करना क्या है। अब देखो ऑडिटर को करना क्या है, यहाँ पे क्या बोलते हैं, events occurring between date of financial statement date of auditor report, कि क्या हो रहे हैं, सब्सिक्वेंट इवेंट हो रहे हैं, तो ऑडिटर की उसमें क्या क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ऑडिटर को करना क्या है, ऑडिटर का काम क्या है सब्सिक्वेंट इवेंट से रिलेटेड। तो देखो क्या लिखा है, ऑडिटर को क्या करनी है, ऑडिटर को प्रोसीजर्स परफॉर्म करनी है ताकि ऑडिटर क्या कर पाए, एविडेंस ले पाए। क्या एविडेंस ले पाए, क्या मैनेजमेंट ने सारे के सारे सब्सिक्वेंट इवेंट आइडेंटिफाई कर लिए क्या, क्या सारे के सारे सब्सिक्वेंट इवेंट आइडेंटिफाई हो गए क्या।
तो देखो अगर आपको ये लाइन समझ भी नहीं आ रही ना, तो मैं आपको एक बार सिंपल वर्ड्स में समझा देता हूँ कि ऑडिटर का काम क्या होता है, सब्सिक्वेंट इवेंट्स के रिगार्डिंग ऑडिटर का काम क्या होता है। तो ऑडिटर का काम तो एक तो ये होता है, देखो सबसे पहला काम ऑडिटर का ये होगा, ऑडिटर को ये देखना है क्या मैनेजमेंट ने सारे के सारे सब्सिक्वेंट इवेंट आइडेंटिफाई कर लिए क्या। पहला काम तो ये देखना है क्या मैनेजमेंट ने सारे के सारे सब्सिक्वेंट इवेंट्स आइडेंटिफाई कर लिए क्या। उसके बाद ऑडिटर देखेगा कि अगर वो सब्सिक्वेंट इवेंट एडजस्टिंग था तो क्या मैनेजमेंट ने उसको फाइनेंशियल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एडजस्ट कर दिया, और अगर मान लो वो इवेंट नॉन एडजस्टिंग था तो क्या मैनेजमेंट ने उसका डिस्क्लोजर दे दिया। ये बस काम है ऑडिटर का, और कोई काम नहीं है इस स्टैंडर्ड में ऑडिटर का कोई काम नहीं है। दो काम है क्या, पहले उसे देखना है क्या मैनेजमेंट ने सारे के सारे सब्सिक्वेंट इवेंट आइडेंटिफाई कर लिए, और अगर कर लिए तो उसे देखना है कोई अगर एडजस्टिंग इवेंट था तो उसका एडजस्टमेंट कर दिया क्या, नॉन एडजस्टिंग था तो डिस्क्लोजर दे दिया क्या। तो बस ये ऑडिटर को काम करना है। तो ऑडिटर करेगा कैसे ये काम, तो देखो सबसे पहले ऑडिटर को क्या करना है, इस काम को करने के लिए क्या करना पड़ेगा ऑडिटर को, सबसे पहले ऑडिटर को करनी है अंडरस्टैंडिंग लेनी है किस चीज की, obtain understanding of procedures by management to identify the subsequent event. Auditor understanding लेगा कि मैनेजमेंट क्या प्रोसीजर्स लगा रहा है सब्सिक्वेंट इवेंट को आइडेंटिफाई करने के लिए। ऑडिटर अंडरस्टैंडिंग लेगा कि मैनेजमेंट कैसी प्रोसीजर्स लगा रहा है सब्सिक्वेंट इवेंट को आइडेंटिफाई करने के लिए। अब ऑडिटर ने अंडरस्टैंडिंग ली, मान लो ऑडिटर को पता चला कि जो मैनेजमेंट प्रोसीजर्स लगा रहा है ना वो प्रोसीजर्स बहुत ही घटिया है, एकदम घटिया प्रोसीजर्स लगा रहा है। तो ऑडिटर क्या करेगा, मेहनत ज़्यादा करेगा, आगे जो हम प्रोसीजर्स पढ़ेंगे वो मेहनत ज़्यादा करेगा। लेकिन ऑडिटर ने देखा कि सब्सिक्वेंट इवेंट्स को आइडेंटिफाई करने के लिए मैनेजमेंट जो प्रोसीजर लगा रहा है ना वो प्रोसीजर बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव हैं। तो ऑडिटर आगे वाली प्रोसीजर्स क्या करेगा, कम करेगा, कम मेहनत करेगा। तो बस ये है पहले पॉइंट का मतलब। दूसरा पॉइंट क्या करेगा ऑडिटर, देखो अब ऑडिटर को खुद को मेहनत करनी है। अब देखो अब ऑडिटर क्या करेगा, मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यूजी से इंक्वायरी करेगा। उनसे क्या करेगा, मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यूजी से इंक्वायरी करेगा कि क्या आपने सब्सिक्वेंट इवेंट सारे के सारे आइडेंटिफाई कर लिए, कर लिए तो बताओ कौन कौन से सब्सिक्वेंट इवेंट हुए हैं, और कुछ स्पेशल सब्सिक्वेंट इवेंट के बारे में पूछ भी लेगा कि ये सब सब्सिक्वेंट इवेंट हुए हैं क्या, क्योंकि कई बार मैनेजमेंट को खुद को ही ज्ञान नहीं रहता, कई बार मैनेजमेंट के लोगों को खुद को ही ज्ञान नहीं रहता कि सब्सिक्वेंट इवेंट है क्या, तो ऑडिटर खुद भी पूछ लेगा कुछ स्पेशल सब्सिक्वेंट इवेंट के बारे में। अभी स्पेशल सब्सिक्वेंट इवेंट होते क्या हैं ये हम आगे देखेंगे अभी। अब आगे देखो तो एक तो इंक्वायरी कर ली मैनेजमेंट से कि आपने सारे के सारे सब्सिक्वेंट इवेंट आइडेंटिफाई कर लिए क्या, लेकिन मान लो मैनेजमेंट निकला चोर आदमी, ये क्या निकला, एकदम बेईमान आदमी निकला, इसने जानबूझ के कुछ इवेंट छुपा लिए ऑडिटर से, जानबूझ के कुछ इवेंट छुपा लिए, तो इंक्वायरी में तो हो सकता है ऑडिटर को सारी बात ना बताए, तो ऑडिटर को खुद को भी तो ढूंढना पड़ेगा। हो सकता है कि ना कि मैनेजमेंट से बातें छुपा रहे हो, तो ऑडिटर क्या करेगा, रीड करेगा क्या, meeting minutes, minutes of meeting जो कि कब हुई है, held after the date of financial statement. अब बताओ ऑडिटर को क्या फाइंड करने है, ऑडिटर को फाइंड करने सब्सिक्वेंट इवेंट। ऑडिटर को क्या फाइंड करना है, सब्सिक्वेंट इवेंट। तो बताओ मीटिंग भी कौन सी देखेगा, जो after the date of financial statement हुई है, मतलब जो थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद हुई है, उन मीटिंग में क्या करेगा, उन मीटिंग को क्या करेगा कि उन मीटिंग में क्या क्या बातें हुई हैं, उन मीटिंग में क्या क्या बातें हुई हैं, क्या उनमें कोई सब्सिक्वेंट इवेंट के बातें बारे में बात हुई है क्या, इस तरह से क्या कर लेगा, इन मीटिंग में जो भी मिनट्स बनी है, इन मीटिंग की जो भी मिनट्स बनी उनको रीड कर लेगा और पता लगा लेगा कि कुछ सब्सिक्वेंट इवेंट हुए हैं क्या।
और एक चीज और कर सकता है ऑडिटर, क्या कर सकता है, read the latest subsequent interim financial statement. Entity क्या करती है, एंटिटी को इंटरिम फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी बनाने पड़ते हैं। क्या बनाने पड़ते हैं, इंटरिम। ये क्या होते हैं, एक तरह से क्वार्टरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं। क्वार्टरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद एंटिटी क्या करेगी, क्वार्टरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी बनाएगी अपनी हर क्वार्टर के, जैसे जैसे क्वार्टर निकलता जाएगा। तो ऑडिटर क्या कर लेगा, ये इंटरिम फाइनेंशियल स्टेटमेंट देख लेगा सबसे लेटेस्ट वाले। तो बताओ ये जब थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद वाले स्टेटमेंट बताओ ये क्या है, थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद वाले फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, तो यानी इससे ऑडिटर को क्या पता चल सकता है, किसी सब्सिक्वेंट इवेंट के बारे में इनसे भी ऑडिटर को पता चल सकता है जो कि मैनेजमेंट से, मैनेजमेंट ने इसे छुपा लिए हों, उन मैटर के बारे में ऑडिटर को पता चल सकता है। तो बस ये काम करेगा ऑडिटर। क्या क्या करेगा, पहले तो ये देखेगा कि मैनेजमेंट क्या प्रोसीजर्स लगा रहा है। अगर उसे लगता है कि मैनेजमेंट की प्रोसीजर्स अच्छी हैं तो ऑडिटर आगे वाली मेहनत कम करेगा, उसे लगता है कि मैनेजमेंट की प्रोसीजर्स बेकार हैं तो ऑडिटर आगे वाली मेहनत ज़्यादा करेगा। और मेहनत क्या क्या करनी है, मैनेजमेंट से इंक्वायरी करनी है, लेकिन मैनेजमेंट जरूरी तो नहीं कि इंक्वायरी में सारी बातें बता दे, वो, वो तो मैनेजमेंट चोर भी हो सकता है। फिर ऑडिटर को क्या करना है, एंटिटी की जो भी मीटिंग्स होती हैं, जो भी मीटिंग्स होती है वो भी कब कब ये ये मीटिंग्स थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद, तो मीटिंग्स की मिनट बनाई जाती है, आपने लो सब्जेक्ट में पढ़ा होगा, मिनट बनाई जाती है, उनको रीड कर लेगा, उनसे पता लगा लेगा कोई ऐसा सब्सिक्वेंट हुआ है क्या जो मैनेजमेंट मुझसे छुपा रहा हो। और, और क्या कर सकता है, जो एंटिटी इंटरिम फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाती है थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद वाले, उनको रीड करके पता लगा लेगा कोई ऐसा सब्सिक्वेंट इवेंट हुआ है क्या जो मैनेजमेंट मुझसे छुपा रहा हो। तो देखो ऑडिटर ने क्या कर लिया, सारे के सारे ये सारी प्रोसेस लगा के ऑडिटर ने सारे के सारे सब्सिक्वेंट इवेंट आइडेंटिफाई कर लिए, ये सारी की सारी प्रोसीजर्स लगा के, ये सारी की सारी प्रोसीजर्स लगा के। तो ऑडिटर का पहला काम तो कर लिया, ऑडिटर ने क्या कर लिया, सारे के सारे सब्सिक्वेंट इवेंट आइडेंटिफाई कर लिया। अब उसे क्या देखना है, अब ऑडिटर को चेक करना है कि जो सब्सिक्वेंट इवेंट कौन सा था, एडजस्टिंग इवेंट था, तो क्या मैनेजमेंट ने उसका एडजस्टमेंट कर दिया अच्छे से, और अगर वो नॉन एडजस्टिंग था तो क्या उसका डिस्क्लोजर दे दिया। तो यही बात लिखी है। आफ्टर आइडेंटिफाइंग ऑडिटर क्या करेगा, ये डिटरमाइन करेगा कि अप्रोप्रिएटली रिफ्लेक्टेड कर दिए गए क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। ऑडिटर ये देखेगा कि अगर कोई सब्सिक्वेंट इवेंट एडजस्टिंग था तो क्या मैनेजमेंट ने उसको अप्रोप्रिएटली एडजस्ट कर दिया, नॉन एडजस्टिंग था तो क्या उसका प्रॉपर डिस्क्लोजर दे दिया। बस इतना सा काम ऑडिटर का काम खत्म। अभी लास्ट फालतू पॉइंट है, एकदम फालतू पॉइंट है, हर जगह घुस जाता है क्या, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन। ऑडिटर मैनेजमेंट को बोल देगा कि मुझे लिख करके दे, मुझे लिख करके दे कि तूने सारे के सारे सब्सिक्वेंट इवेंट आइडेंटिफाई कर लिए हैं, और, और तूने अगर कोई एडजस्टिंग इवेंट था तो उनका एडजस्टमेंट कर दिया है, और अगर नॉन एडजस्टिंग इवेंट थे तो उनका डिस्क्लोजर कर दिया है। तो ये तो फालतू पॉइंट हर जगह ही आ जाता है। तो ये हमारी प्रोसीजर्स कंप्लीट हुई, ये हमारी प्रोसीजर्स कंप्लीट हुई कि ऑडिटर को सब्सिक्वेंट इवेंट के केस में ऑडिटर को क्या क्या प्रोसीजर लगानी है। एकदम लॉजिकल प्रोसीजर है, अगर समझ के पढ़ोगे तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा याद करने में। अब देखो नेक्स्ट टॉपिक, ये क्या है, स्पेशल इंक्वायरी। अभी हमने देखा था ऊपर प्रोसीजर में ऑडिटर क्या करता है, मैनेजमेंट वगैरह से इंक्वायरी करता है, इंक्वायरी करता है कि भाई आपने सारे के सारे सब्सिक्वेंट इवेंट आइडेंटिफाई कर लिया क्या। लेकिन इसके अंदर ऑडिटर कुछ स्पेशल इंक्वायरी और करता है। स्पेशल इंक्वायरी क्यों करता है, क्योंकि कई बार मैनेजमेंट को खुद को ही ज्ञान नहीं होता कि सब्सिक्वेंट इवेंट है क्या, कौन कौन से होते हैं, इस कारण से। तो देखो स्पेशल इंक्वायरी में क्या क्या करेगा।
कुछ पॉइंट बता देता हूँ, एक जैसे एकदम सिंपल सिंपल पॉइंट है। जैसे पहला, whether new commitment borrowing entered, पूछेगा मैनेजमेंट से क्या आपने कोई न्यू लोन लिया है बड़े अमाउंट का, छोटा मोटा लोन नहीं, छोटा मोटा लोन नहीं, बड़े अमाउंट का लोन लिया है क्या। ऑडिटर पूछेगा मैनेजमेंट से क्या आपने थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद, आफ्टर थर्टी फर्स्ट मार्च कोई बड़े अमाउंट का लोन लिया है क्या। क्यों? क्योंकि ये क्या हो गया बताओ, मटेरियल अमाउंट का लोन हो गया, तो मटेरियल अमाउंट का लोन बताओ इसका डिस्क्लोजर जानना चाहिए, तो ऑडिटर को पता चल जाएगा ये क्या एक नॉन एडजस्टिंग इवेंट है, इसलिए मैनेजमेंट से पूछ लेगा क्या आपने कोई बड़े अमाउंट का लोन लिया है क्या थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद, तो यहाँ से पूछ लेगा। और देखो और क्या पूछ लेगा, वेदर सेल्स और एक्विजिशन ऑफ असेट्स अकर्ड, पूछ लेगा क्या आपने कोई अपनी बड़ी एसेट्स को बेचा है थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद, या कुछ बड़ी एसेट्स खरीदी है थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद। अगर मान लो मैनेजमेंट ने ऐसा करा होगा तो इसका डिस्क्लोजर देने की नीड है, क्यों ये क्या हो गया, नॉन एडजस्टिंग इवेंट हो गया। तो इस तरह से वोटर पता लगा लेगा। और, और पूछ लेगा क्या आपकी कोई एसेट थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद क्या आपकी कोई एसेट डिस्ट्रॉय हुई है, या फिर क्या आपकी कोई एसेट थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद गवर्नमेंट ने जब्त करी है, इस तरह से पूछ लेगा। और अगर ऐसा हुआ होगा तो ऑडिटर को पता चल जाएगा ये क्या है, नॉन एडजस्टिंग इवेंट है, तो ऑडिटर क्या कर देगा, बोल देगा कि नॉन एडजस्टिंग इवेंट है, इनका डिस्क्लोजर दो, इस तरह से। और बता देता हूँ, तो देखो ये सारे अभी तक जितने एग्जाम्पल लेना सब किसके थे, नॉन एडजस्टिंग इवेंट के, ये सब किसके थे, नॉन एडजस्टिंग इवेंट के। इन तरह इन बातों से ऑडिटर को पता चल जाएगा कि यहाँ पे ऐसा कोई नॉन एडजस्टिंग इवेंट है क्या। अब एक दो एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, ये देखो ऑडिटर पूछेगा whether development regarding contingency, auditor पूछेगा मैनेजमेंट से कि थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद आपने जो कोई मान लो कंटिजेंट एसेट्स या लायबिलिटीज बना रखी थी उनके रिगार्डिंग आपको कुछ डेवलपमेंट हुई क्या। इसका एग्जाम्पल लेता हूँ तो समझ आएगा। मान लो एंटिटी ने कंटिजेंट लायबिलिटी बना रखी थी, एंटिटी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या दिखा रही थी, कंटिजेंट लायबिलिटी दिखा रही थी ट्वेंटी लाख की। क्या दिखा रही थी, ट्वेंटी लाख की। क्यों दिखा रही थी, एंटिटी पे केस चल रहा था। तो ऑडिटर पूछ लेगा थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद ऐसा कुछ इवेंट हुआ है क्या जिससे आपकी कंटिजेंट लायबिलिटी में चेंज आ रहा हो। मान लो आपको केस में पता चला बाद में थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद कि हमारे केस आने के चांस ज़्यादा हो गए हैं और अगर हम हारेंगे तो हमारा जो नुकसान होगा ना ट्वेंटी लाख नहीं होगा फोर्टी लाख होगा। तो ऑडिटर पूछ रहा है कि क्या आपकी कंटिजेंट लायबिलिटी में आपने जो कंटिजेंसी बना रखी है उनमें कुछ डेवलपमेंट वगैरह हुआ है क्या, और अगर हुआ है तो ये क्या हो गया, एक तरह से एडजस्टिंग इवेंट हो गया। एडजस्टिंग क्यों हो गया, क्योंकि यहाँ पे कंडीशन पहले से एग्जिस्ट कर रही थी, थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले यहाँ पे कंडीशन एग्जिस्ट कर रही थी, क्योंकि यहाँ पे देखो केस पहले से चल रहा था। तो इस तरह से पूछ लेगा। और, और क्या हो गया, whether event relevant to estimates, ऐसा कि भाई ऐसा कुछ इवेंट हुआ है क्या जिससे आपको अकाउंटिंग एस्टिमेट्स में चेंज करने की नीड पड़ जाए, तो ये भी एक तरह से सेम ही बात हो गई अभी जो ऊपर पढ़ा हमने कि मान लो एंटिटी ने क्या बना रखा है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स बना रखा था। एंटिटी ने थर्टी फर्स्ट मार्च को क्या दिखा रखा था, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, कितने का, टेन लाख का। क्यों दिखा रखा था, एंटिटी का एक डेटर था राम नाम का, एंटिटी का एक डेटर था राम नाम का, इस पे केस चल रहा था। एंटिटी का एक डेटर कितने का था, फिफ्टी लाख एंटिटी का डेटर था, डेटर था कितने का, फिफ्टीन लाख के लिए राम नाम का, इस पे केस चल रहा था, उसके केस आने के चांस ज्यादा थे, तो एंटिटी ने कितना प्रोविजन बना रखा था, टेन लाख का प्रोविजन बना रखा था। मान लो अब थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद क्या हो जाता है, ये राम, इस राम को क्या कर दिया जाता है, थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद कोर्ट के द्वारा इंसॉल्वेंट घोषित कर दिया जाता है, मतलब एंटिटी का पूरा का पूरा एंटिटी का पूरा का पूरा पैसा डूब जाता है। तो बताओ एंटिटी को क्या करना पड़ेगा, अपना ये जो अमाउंट है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स इसको चेंज करना पड़ेगा। ये कितना का बना रखा था एंटिटी ने, टेन लाख का, जब जबकि बताओ कितना बनना चाहिए था, फिफ्टीन लाख का, फिफ्टीन लाख का बनना चाहिए था। तो इस तरह से ऑडिटर पूछ लेगा, बस ये है।
तो ये भी क्या हो गया एक तरह से एडजस्टिंग इवेंट। तो ये स्पेशल इंक्वायरी, इसमें कुछ स्पेशल बात नहीं है, एकदम सिंपल सिंपल से पॉइंट है। इसमें कई सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, आईसीए ने कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हैं। मतलब कुछ भी मेटेरियल चीज़ हो रही है तो ऑडिटर पूछ सकता है मैनेजमेंट से कि ये ऐसा हो रहा है क्या, कोई कोई ऐसा इवेंट हुआ है क्या, कोई ऐसा इवेंट हुआ है क्या अभी जिससे कि तुम्हें डिस्क्लोजर देने की नीड पड़ रही हो, कुछ ऐसा इवेंट हुआ है क्या जिससे तुमको एडजस्टमेंट करने की नीड पड़ रही हो। इस तरह से इंक्वायरी करेगा, इनका कहने का मतलब है। क्योंकि मैनेजमेंट इनको ज़्यादा ज्ञान नहीं होता, हो सकता है कि उनको ज्ञान ही ना हो कि सब्सिक्वेंट इवेंट में क्या क्या आता है, इस कारण से ऑडिटर स्पेशल इंक्वायरी कर लेगा। तो ये भी हमारा कंप्लीट हुआ। अब आ जाओ नेक्स्ट। अब देखो ये स्पेशल है, ये स्टूडेंट को कभी समझ ही नहीं आती, समझ नहीं आती, बस रट लेते हैं। ये क्या है, fact which become known to auditor after the date of auditor's report. अभी तक हम क्या देख रहे थे, सब्सिक्वेंट इवेंट का मतलब क्या होता है, ऐसे इवेंट, ऐसे इवेंट जो कब हुए हैं, थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर के up to date of auditor's report, इनके बीच में हुए हैं, वो होते हैं सब्सिक्वेंट इवेंट। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, fact which become known to auditor after the date of auditor report, कि ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट साइन कर दी। ऑडिटर ने बताओ हमारे एग्जांपल में ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट कब साइन करी है, ऑडिट रिपोर्ट कब साइन करी है, थर्टी फर्स्ट मई को कि ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट साइन कर दी। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ऑडिटर को फैक्ट, कुछ फैक्ट पता चले, मतलब ऑडिटर को सब्सिक्वेंट इवेंट का पता चले ऑडिट रिपोर्ट साइन करने के बाद पता चले। इसका मतलब ये नहीं है कि इवेंट बाद में हुआ है, बाद में इवेंट होता है उसका उससे कोई मतलब नहीं होता, ऑडिटर को उससे कोई मतलब नहीं होगा अगर बाद में इवेंट हुआ तो। ऑडिटर क्या बोलता है, ऑडिटर को बाद में पता चले। इसका क्या मतलब है, ऑडिटर को इवेंट बाद में पता चले। इवेंट कब हुए थे, इवेंट हुए थे देखो थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर up to date of auditors report, up to date of auditors report. अपने अपने केस में क्या थी बताओ, ऑडिटर्स रिपोर्ट थर्टी फर्स्ट मई। तो इवेंट तो कहाँ हुए हैं, इन दो डेट के बीच में हुए हैं। लेकिन लेकिन क्या हो रहा था, मैनेजमेंट इन, इन फैक्ट तो छुपा रहा था। मैनेजमेंट क्या कर रहा था, मैनेजमेंट इन फैक्ट तो छुपा रहा था। मैनेजमेंट ने जानबूझ के ऑडिटर को नहीं बताए थे और ऑडिटर ने अपनी प्रोसीजर्स भी लगाई ना, उसमें भी ऑडिटर को पता नहीं चले। लेकिन क्या हुआ, थर्टी फर्स्ट मई के बाद जब ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट दे दी, ऑडिटर को बाद में पता चल गए, ऑडिटर में बाद में ऑडिटर को क्या हो गया, बाद में पता चल गए। तो बताओ अब ऑडिटर की कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी है क्या, ये हमें देखना है कि ऑडिटर को बाद में पता चलता है अपनी ऑडिट रिपोर्ट साइन करने के बाद, तो ऑडिटर की रेस्पॉन्सिबिलिटी है क्या। तो यहाँ पे बोला दो केस हो सकते हैं कि ऑडिटर को ये जो फैक्ट पता चले ना, ये जो इवेंट पता चले, कब पता चले हैं, before financial statement issued. Financial statement issued का मतलब क्या है, डेट ऑफ एजीएम से पहले, मतलब अभी तक एजीएम नहीं हुई है। एजीएम का मतलब क्या होता है, एजीएम के अंदर अप्रूव्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट और डेट ऑफ और ऑडिटर रिपोर्ट दोनों के दोनों क्या कर दिए जाते हैं, यूजर्स के सामने, शेयर होल्डर्स के सामने रख दिए जाते हैं। तो बोल रहा है कि अभी तक फाइनेंशियल स्टेटमेंट इश्यू नहीं करे गए हैं यूजर्स को, उससे पहले ऑडिटर को पता चल गई। तो ऐसे केस में ऑडिटर को क्या क्या करना है, तो देखो यहाँ पे लिखा भी है after thirty first May but before thirty September auditor को पता चले हैं। तो ऑडिटर को क्या क्या करना है, तो देखो यहाँ पे तो बोला कि ऑडिटर को कोई ऑब्लिगेशन नहीं होती परफॉर्म प्रोसीजर, ये तो हम जानते हैं। ये बताओ अगर कोई इवेंट ऑडिटर रिपोर्ट के बाद होता है तो उसका ऑडिटर से कोई मतलब नहीं, ऑडिटर को उन इवेंट से कोई मतलब ही नहीं होता। अगर कोई इवेंट कब हुआ है, कब हुआ है, थर्टी फर्स्ट मई के बाद हुआ है, तो उनसे ऑडिटर को कोई मतलब नहीं होता। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, ऐसे इवेंट हुए हैं, ऐसे इवेंट हुए हैं जो कब हो गए थे, थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर के डेट ऑफ ऑडिटर रिपोर्ट इसके बीच में हो गए थे, लेकिन ऑडिटर को बाद में पता चले हैं, ऑडिटर को पहले पता नहीं चले थे, ऑडिटर को ऑडिट रिपोर्ट साइन करने के बाद पता चले हैं। तो अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे अब ऑडिटर देखेगा क्या इन इवेंट की वजह से, कि जो इवेंट मुझे अब पता चले हैं, क्या इन इवेंट की वजह से मुझको अपनी ऑडिट रिपोर्ट को अमेंड करने की नीड है क्या। अगर ऑडिट रिपोर्ट को अमेंड करने की नीड होगी ना तो ऑडिट रिपोर्ट ऑडिटर क्या करेगा, इनमें मेहनत करेगा। अगर ऑडिट रिपोर्ट को अमेंड करने की नीड नहीं है तो ऑडिटर मेहनत नहीं करेगा। अब आप बोलोगे सर अमेंड ऑडिट रिपोर्ट का मतलब क्या है, यहाँ पे स्टूडेंट इस बात को समझते नहीं है, इसका मतलब क्या है। सिंपल सा मतलब है, देखो इवेंट दो टाइप के होते हैं, सब्सिक्वेंट इवेंट दो टाइप के होते हैं, एडजस्टिंग और नॉन एडजस्टिंग। अब नॉन एडजस्टिंग इवेंट तो क्या होते हैं, जो मटेरियल होते हैं वही नॉन एडजस्टिंग इवेंट होते हैं, उनका डिस्क्लोजर दिया जाता है। लेकिन एडजस्टिंग इवेंट क्या होते हैं, जिनकी कंडीशन पहले से एग्जिस्ट करती है थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले, लेकिन जिनका जिनका एविडेंस कब मिलता है थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद, ये होते हैं एडजस्टिंग इवेंट। अब एडजस्टिंग इवेंट में इमैटेरियल वाले भी कवर हो जाते हैं। एडजस्टिंग इवेंट में अगर आप जा, जानते हो तो एडजस्टिंग इवेंट में अगर कोई इमैटेरियल होता है ना, कोई इमैटेरियल इवेंट भी होता है जिसे थोड़ा बहुत अमाउंट का फर्क आ रहा हो, मान लो सौ रुपये का आ रहा हो, थाउजेंड रुपीज़ का फर्क आ रहा हो, फिफ्टी थाउजेंड का आ रहा हो, वो भी कवर हो जाते हैं एडजस्टिंग में, उन्हें भी एडजस्टिंग इवेंट बोला जाता है। लेकिन जब ऐसा केस हो, कौन सा केस हो, जब ऑडिटर अपनी ऑडिट रिपोर्ट साइन कर दे, ऑडिट रिपोर्ट साइन कर दे, उसके बाद अगर उसे कोई इवेंट पता चलता है और उसे पता चलता है कि वो इवेंट क्या है एकदम इमैटेरियल है, ऑडिटर को क्या पता चलता है वो इवेंट क्या है एकदम इमैटेरियल है, ऑडिटर को पता चला वो इवेंट एडजस्टिंग इवेंट है लेकिन वो क्या है इमैटेरियल है, तो ऑडिटर क्या कर देगा, इग्नोर कर देगा। तो ऑडिटर क्या कर देगा, इग्नोर कर देगा। क्यों? ऑडिटर ने सारे काम कर दिए, इस कारण से ऑडिटर क्या कर देगा, इग्नोर। लेकिन ऑडिटर को पता चला कि वो इवेंट क्या है, मैटेरियल है, तो ऑडिटर उसको इग्नोर नहीं करेगा। तो इसके लिए ऑडिटर कैसे पता लगाएगा कि वो मैटेरियल है कि मैटेरियल है, ऑडिटर पता कैसे लगाएगा, तो इसकी प्रोसीजर देखो। तो ऑडिटर क्या क्या करेगा, ऑडिटर करेगा सबसे पहले मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यू से बातचीत, मैटर के रिगार्डिंग, इस मैटर के रिगार्डिंग ऑडिटर मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यू से बातचीत करेगा। इसे बातचीत बातचीत करने पर ऑडिटर को पता चल जाएगा, पता चल जाएगा कि ये इवेंट मटेरियल है या फिर इमैटेरियल है, यानी ऑडिटर को पता चल जाएगा कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अमेंडमेंट की नीड है कि नहीं। अब यहाँ पे ऐसे क्यों लिखा फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अमेंडमेंट की नीड है कि, ऐसे क्यों लिखा, क्योंकि देखो मैनेजमेंट ने भी क्या करवा ली है, मैनेजमेंट ने भी क्या करवा ली, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट अप्रूव करवा ली है, उसके बाद ऑडिटर को इवेंट पता चला है। मैंने क्या बताया था, date of auditor report, auditor audit report कब देता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का अप्रूवल होने के बाद ही देता है, उसे पहले दे ही नहीं सकता। यानी मैनेजमेंट ने भी क्या करवा लिया है, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट अप्रूव करवा लिया है। तो यहाँ पे बोला गया कि मैनेजमेंट भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को तभी अमेंड करेगा, तभी अमेंड करेगा जब जब ये इवेंट क्या होंगे, मटेरियल होंगे। अगर ये मटेरियल है, चाहे वो एडजस्टिंग इवेंट क्यों ना हो, मैनेजमेंट उसको अमेंड नहीं करेगा। तो ऑडिटर को क्या करना है, ऑडिटर को सबसे पहले मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यू से क्या करना है, डिस्कस करना है। इनसे डिस्कस करके उसको पता चल जाएगा कि ये जो मैटर है, ये जो इवेंट हुआ है, जो मुझको बाद में पता चला है, वो वास्तव में मटेरियल है या फिर नहीं। यानी अगर वो मटेरियल होगा तो ऑडिटर को पता चल जाएगा यहाँ पे क्या है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अमेंडमेंट करने की नीड है। अगर उसे पता चल गया बातचीत से कि ये मटेरियल है तो ऑडिटर को पता चल जाएगा यहाँ पे क्या है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अमेंडमेंट करने की नीड है। और उसे पता चला कि मटेरियल है तो ऑडिटर को पता चल जाएगा यहाँ पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अमेंडमेंट करने की कोई नीड नहीं है।
जैसे ऑडिटर ने सारी बात पता कर ली, अब आगे ऑडिटर क्या करेगा, आगे ऑडिटर मैनेजमेंट से इंक्वायरी करके पूछेगा क्या आप, क्या आप इनको अमेंड कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। ऑडिटर को पता चल गया, ऑडिटर को पता चल गया कि जो इवेंट मुझे बाद में पता चले हैं, मुझे बाद में पता चले हैं रिपोर्ट साइन करने के बाद, वो क्या है, मटेरियल है। तो उसको बोलेगा ऑडिटर की अमेंड कर, तो ऑडिटर पूछेगा क्या आप इनको अमेंड कर रहे हो, क्या अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अमेंड कर रहे हो, उसमें चेंजेस कर रहे हो। अगर मैनेजमेंट क्या करता है, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट अमेंड कर देता है, मतलब मैनेजमेंट अच्छा आदमी है और वो क्या कर देता है, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अमेंडमेंट कर देता है, मतलब उनको एडजस्ट कर देता है, उनमें जो भी डिस्क्लोजर देने थे डिस्क्लोजर दे देता है। तो ऑडिटर क्या करेगा, अब देखो ऑडिटर क्या करना रहेगा, ऑडिटर करेगा कैरी आउट द प्रोसीजर और अमेंडमेंट। अब आप बोलोगे इसका मतलब क्या है, देखो मैनेजमेंट ने क्या कर दिया, देखो ये जो इवेंट हुए थे जो ऑडिटर को बाद में पता चले थे, ऑडिटर को डिस्कस करने से पता चला कि ये मटेरियल है, तो ऑडिटर ने बोला कि मटेरियल तो आपको अमेंडमेंट करना पड़ेगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। तो मैनेजमेंट निकला भला आदमी, उसने अमेंडमेंट भी कर दिया फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। लेकिन अब ऑडिटर देखेगा कि जो मैनेजमेंट अमेंडमेंट करे हैं, मैनेजमेंट ने ये जो अमेंडमेंट करे हैं सही तो करे हैं ना। मान लो एग्जांपल लेता हूँ, मैनेजमेंट ने अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट दिखा रखे थे कितने के, 10 लाख के, कितने के दिखा रखे थे, 10 लाख के। लेकिन जो इवेंट ऑडिटर को पता चला ना, उसकी वजह से ये, ये बताओ ये प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट दिखने चाहिए थे 20 लाख के, वो मैनेजमेंट ने क्या कर दिया, इनको अमेंड भी कर दिया। मैनेजमेंट ने लेकिन क्या गलती करी, मैनेजमेंट ने क्या करा, 10 जो कितने दिखाने चाहिए थे बताओ, इवेंट की वजह से पता चला कितने होने चाहिए थे, 20 लाख। मैनेजमेंट ने क्या करा, ओनली 15 लाख दिखाए। इस कारण से ऑडिटर चेक करेगा कि मैनेजमेंट ने जो अमेंडमेंट करे हैं वो सही भी करे हैं क्या, ये भी ऑडिटर चेक करेगा वो सही भी करे हैं क्या, कि मैनेजमेंट भला आदमी तो है कि अमेंडमेंट कर रहा है, लेकिन ऐसा तो नहीं कि गलत अमेंडमेंट कर दे। तो ऑडिटर चेक करेगा सही अमेंडमेंट तो कर रहे हैं ना। और मैनेजमेंट ने मान लो सारा काम कर दिया, अपना अमेंडमेंट वगैरह कर दिया, तो ऑडिटर क्या कर देगा, अब इन न्यू फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, यानी मैनेजमेंट ने क्या कर दिया, अपनी न्यू फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना दिया, तो ऑडिटर क्या कर देगा, अपनी न्यू ऑडिट रिपोर्ट दे देगा विथ यूएम पैरा। अब आप बोलोगे सर यूएम पैरा क्यों दे रहा है, यूएम पैरा इसलिए दे रहा है क्योंकि ये नया इवेंट हुआ है, और इवेंट कैसा है बताओ, मटेरियल इवेंट हुआ है। बताओ ऑडिटर न्यू ऑडिट रिपोर्ट क्यों दे रहा है यूएम पैरा के साथ, इसमें भी यूएम पैरा क्यों दे रहा है। यूएम पैरा के बारे में डिटेल में हम SA 706 में सीखते हैं। इसका मतलब होता है ऐसा पैरा, इसमें ऑडिटर क्या करता है, ऐसी बातें लिखता है जिस, जिसमें ऑडिटर क्या करना चाहता है, यूजर्स की अटेंशन लाना चाहता है। ऑडिटर चाहता है कि जो यूजर्स है फाइनेंशियल स्टेटमेंट के वो इस बात पे ध्यान तो दें। तो ऑडिटर क्या करेगा, न्यू ऑडिट रिपोर्ट बनाएगा और उसमें क्या कर देगा, यूएम पैरा देगा और उसमें इस मैटर के बारे में लिख देगा। कौन से मैटर के बारे में, ऐसा मैटर, ऐसा इवेंट जो कि क्या था, मटेरियल था और ऑडिटर को बाद में पता चला था, उस मैटर के बारे में जानकारी दे देगा। अब देखो यहाँ पे तो सिंपल सी बात लिख दी जो मैंने आपको पहले बता दी कि ऑडिटर ये जो अपनी ऑडिट रिपोर्ट बना, बना रहा है, न्यू ऑडिट रिपोर्ट, तो ये कब कौन सी डेट से पहले नहीं बननी चाहिए, date not earlier than date of approval of amended financial statement. मैंने आपको क्या बताया था कि जब तक एंटिटी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट का अप्रूवल नहीं करा लेती तब तक ऑडिटर क्या नहीं कर सकता, अपनी ऑडिट रिपोर्ट साइन नहीं कर सकता। अब बताओ यहाँ पे मैनेजमेंट क्या कर रहा है, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अमेंड कर रहा है, मतलब न्यू फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहा है। तो बताओ मैनेजमेंट क्या करेगा, इनको अप्रूव भी तो कराएगा न्यू वाले फाइनेंशियल स्टेटमेंट को। अब मैनेजमेंट क्या कर रहा है, न्यू फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहा है तो इनको अप्रूव भी तो कराना पड़ेगा। तो यहाँ पे बोला कि जब तक मैनेजमेंट अपने अमेंडेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अप्रूव नहीं करवा लेता तब तक ऑडिटर क्या नहीं कर सकता, अपनी न्यू ऑडिट रिपोर्ट नहीं दे सकता। ये बात लिखी है, डेट नॉट अर्लियर देन, उससे पहले नहीं दे सकता। बस ये बात लिखी है, ये प्रोसीजर हमारी कंप्लीट हुई। अब देखो एक चीज और, अभी हमने देखा था ऑडिटर कैसे पता लगाता है कि उसे जो इवेंट मिले कब मिले, कब पता चले ऑडिटर को, थर्ड ऑडिटर रिपोर्ट के बाद, ऑडिटर रिपोर्ट के बाद ऑडिटर को जो इवेंट पता चले हैं तो ऑडिटर ये देखता है कि उन्हें मुझे कुछ काम करना भी है कि नहीं करना। तो हमने ये सारी बातें देखी, ऑडिटर पता लगाता है कि मैटर मटेरियल है या फिर इमैटेरियल। अगर इमैटेरियल तो ऑडिटर को इग्नोर ही कर देता है, और अगर मटेरियल होता है तो देखता है कि मैनेजमेंट उसका फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अमेंडमेंट कर रहा है कि नहीं कर रहा। अमेंडमेंट करता है तो ऑडिटर को ये सारे काम करने पड़ते हैं। लेकिन मान लो मैनेजमेंट निकला बदमाश आदमी, मैनेजमेंट निकला बदमाश आदमी और वो क्या नहीं करता, अमेंडमेंट नहीं करता, जबकि क्या थे ये इवेंट, मटेरियल इवेंट थे। क्या थे, मटेरियल इवेंट थे, इनका अमेंडमेंट तो होना ही चाहिए था, मैनेजमेंट अमेंडमेंट नहीं करता। तो यहाँ पे दो केस बता रखे हैं। अभी जो पहला केस है ना एकदम फालतू केस है, ये जनरली होता ही नहीं है। क्या लिखा है देखो, अगर मैनेजमेंट अमेंडमेंट नहीं करता मतलब मैनेजमेंट क्या कर रहा है, बदमाशी कर रहा है, गलत काम कर रहा है। बताओ गलत काम करता है तो ऑडिटर क्या देता है, मॉडिफाइड ओपिनियन देता है। तो यहाँ पे पहले केस में क्या लिखा, अगर ऑडिटर ने अपनी report not yet provided to management TCWG, अगर ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट अभी तक मैनेजमेंट को नहीं पकड़ाई है, उनके हाथों में नहीं दी है, तो ऑडिटर क्या कर दे, अपनी ऑडिट रिपोर्ट में मॉडिफाइड ओपिनियन दे दे। इतना सिंपल सी बात बोली है, लेकिन ये जनरली होता ही नहीं है। ये पहला जो केस है ना होता ही नहीं है। क्यों नहीं होता? क्योंकि जिस दिन जनरली क्या होता है, जिस दिन ऑडिटर अपनी रिपोर्ट साइन करता है ना उसी दिन क्या कर देता है, मैनेजमेंट को दे देता है, इस कारण से। अब दूसरा केस देखो क्या लिखा है, in other case, other case मतलब ऑडिटर ने क्या कर दी थी, ऑडिटर ने क्या कर दी थी, अपनी पुरानी वाली रिपोर्ट जो ऑडिटर ने पहले ही साइन कर दी थी वो ऑडिटर ने क्या कर दी थी, मैनेजमेंट वगैरह को दे दी थी, मैनेजमेंट वगैरह को, मैनेजमेंट को टीसीडब्ल्यू को दे दी थी। लेकिन बताओ, लेकिन बताओ क्या अभी तक, अभी तक ये, ये जो रिपोर्ट है जो ऑडिटर ने किसको दे दी थी, मैनेजमेंट को, क्या बताओ ये यूजर्स के सामने रख दी गई क्या, नहीं रखी गई। देखो हमने जब स्टार्ट करा था टॉपिक, मैंने क्या बताया था, क्या बताया था, एक बार सारा उठाता हूँ मैं, मैंने आपको क्या बताया था कि ऐसे फैक्ट जो ऑडिटर को कब पता चलते हैं, आफ्टर डेट ऑफ ऑडिटर रिपोर्ट, लेकिन कब, बिफोर फाइनेंशियल स्टेटमेंट इश्यूड। क्या लिखा है, बिफोर फाइनेंशियल स्टेटमेंट इश्यूड, मतलब अभी तक, अभी तक ऑडिटर की रिपोर्ट और अप्रूव्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट किनके पास, किनके सामने नहीं रखे गए, शेयर होल्डर्स के सामने नहीं रखे गए, एजीएम के अंदर अभी तक ये शेयर होल्डर्स के सामने नहीं रखे गए। तो बताओ ऑडिटर ने अभी अपनी रिपोर्ट तो दे दी, ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट तो दे दी मैनेजमेंट को, लेकिन अभी तक ये शेयर होल्डर्स के सामने नहीं रखे गए, इसलिए ऑडिटर क्या करेगा, अप्रोप्रिएट एक्शन लेगा ताकि, ताकि मैनेजमेंट क्या नहीं कर पाए, ताकि मैनेजमेंट इनको शेयर होल्डर्स के सामने नहीं, नहीं रखे। क्यों नहीं रखे, ऑडिटर क्यों चाहता है कि उसकी ऑडिट, ऑडिट रिपोर्ट शेयर होल्डर्स के पास ना जाए, क्यों चाहता है बताओ ऑडिटर, क्योंकि ऑडिटर ने जो रिपोर्ट दी है वो गलत रिपोर्ट है। क्यों गलत है, क्योंकि इसके अंदर ये वाला इवेंट कंसिडर ही नहीं हो रहा जो ऑडिटर को बाद में पता चला है, ये वाला इवेंट कंसिडर ही नहीं हो रहा, और मैनेजमेंट क्या नहीं कर रहा, मैनेजमेंट गंदा काम भी कर रहा है। इस कारण से ऑडिटर क्या करेगा, इस कारण से ऑडिटर क्या करेगा, अप्रोप्रिएट एक्शन लेगा ताकि ये रिपोर्ट, ताकि ये रिपोर्ट यूजर्स के पास ना जाए, इस कारण से ऑडिटर अप्रोप्रिएट एक्शन लेगा। अब मान लो मैनेजमेंट गंदा आदमी निकला, वो जानबूझ के क्या कर देता है, ऑडिट रिपोर्ट रख देता है। ये डाउट आ सकता है ना आपको कि मैनेजमेंट तो गंदा आदमी निकला, उसने ये वाली रिपोर्ट जिसमें क्या लिखा हुआ है, अनमोडिफाइड ओपिनियन, ये क्या कर देता है मैनेजमेंट, किन के सामने रख देता है, शेयर होल्डर्स के सामने। तो ऑडिटर क्या करेगा, तो ऑडिटर इसलिए अप्रोप्रिएट एक्शन लेगा। कैसे करेगा, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स जो होती है एमसीए, इनको जाके बता देगा, इन सबको जाके बता देगा, इस तरह से अप्रोप्रिएट एक्शन लेगा। तो ये भी हमारी प्रोसीजर कंप्लीट हुई। अब देखो इसमें एक केस हो रहा है, कि ऑडिटर को फैक्ट पता चला, ऑडिटर को फैक्ट पता चला, fact which become known to auditor after the date of auditor, कब पता चला? आफ्टर फाइनेंशियल स्टेटमेंट इशूड, बहुत लेट पता चला। मतलब इवेंट कब हो गया था? इवेंट हो गया था थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर डेट ऑफ ऑडिटर रिपोर्ट तक, इनके बीच में ही हुआ था। मतलब वो क्या था? सब्सिक्वेंट इवेंट था। लेकिन ऑडिटर को कब पता चला? ऑडिटर को पता चला आफ्टर फाइनेंशियल स्टेटमेंट इशूड। इसका मतलब क्या है? मतलब अप्रूव्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट और ऑडिटर की रिपोर्ट दोनों के दोनों किनके पास जा चुके थे? दोनों के दोनों यूजर्स के पास जा चुके थे, दोनों के दोनों यूजर के शेयर होल्डर के सामने रख दिए गए थे। उसके बाद पता चला। तो बताओ ऐसे केस में ऑडिटर को क्या करना है? तो बोला ऐसे केस में भी ऑडिटर को पूरी की पूरी सेम प्रोसीजर करनी होगी, पूरी की पूरी सेम प्रोसीजर क्यों करनी होगी? क्योंकि इवेंट कब के हैं? थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर के डेट ऑफ ऑडिटर रिपोर्ट तक। तो ऑडिटर को पूरी की पूरी सेम प्रोसीजर करनी होगी, बस एक दो स्टेप को छोड़कर। मतलब पूरी की पूरी सेम प्रोसीजर का मतलब ऑडिटर सबसे पहले तो ये चेक करेगा कि ये जो इवेंट मुझे बाद में पता चला है, बहुत बाद में पता चला है, ये मटेरियल है क्या? तो मटेरियल है तो इसका मतलब क्या हुआ, यानी इनकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अमेंडमेंट करने की नीड है। तो मैनेजमेंट को बोलेगा कि अमेंडमेंट कर। अगर मैनेजमेंट अमेंडमेंट कर देता है तो ऑडिटर देखेगा क्या मैनेजमेंट ने ये जो अमेंडमेंट करे हैं वो सही से करे हैं क्या, वो सही से करे हैं क्या। तो ये काम तो यहाँ तक तो एकदम सेम काम करेगा। अब इसमें थोड़ा सा चेंज करेगा। अब ऑडिटर अपनी न्यू ऑडिट रिपोर्ट तो बनाएगा, न्यू ऑडिट रिपोर्ट तो बनाएगा वापस, लेकिन यहाँ पे क्या करेगा ऑडिटर, यूएम पैरा भी देगा और ओम पैरा भी देगा। यहाँ पे दोनों पैरा देगा। इस केस में, इस केस में ऑडिटर दोनों काम करेगा, यूएम पैरा भी देगा और ओम पैरा भी देगा। क्यों? देखो यूएम पैरा में तो ये बताएगा कि ऐसा कौन सा इवेंट है जो मुझको बाद में पता चला था, जो मटेरियल था, वो बताएगा। यूएम पैरा में तो उस, उस इवेंट के बारे में बताएगा। और ओम पैरा में, ओम पैरा में, ओम पैरा में क्या करेगा, एक बात लिखेगा। क्यों लिखेगा? ये बात लिखेगा ओम पैरा में कि जो मेरी जो आपने पुरानी ऑडिट रिपोर्ट दी देखी है ना, उसको इग्नोर करना, ये वाली देखना। देखो ऑडिटर ऐसा क्यों लिख रहा है, ओम पैरा क्यों दे रहा है। इस केस में क्या हुआ, आफ्टर फाइनेंशियल स्टेटमेंट इश्यूड, इस केस में क्या हुआ, ऑडिटर की जो पुरानी ऑडिट रिपोर्ट थी ना, वो ऑलरेडी शेयर होल्डर्स के सामने रखी जा चुकी है। तो अब बताओ शेयर होल्डर्स कंफ्यूज हो जाएंगे ना कि हम ये वाली रिपोर्ट देखें या पुरानी देखें। इस कारण से ऑडिटर क्या दे देगा, अदर मैटर पैरा दे देगा कि मेरी पुरानी ऑडिट रिपोर्ट को इग्नोर करना, ये वाली देखना, ये और लिख देगा। तो बस ये कि ये चेंज है। और आगे देखो और क्या चेंज होगा, अगर मैनेजमेंट क्या नहीं करता, मैनेजमेंट अमेंडमेंट नहीं करता, अगर वो इवेंट क्या था, मटेरियल था, फिर भी मैनेजमेंट बोलता है कि मैं तो अमेंडमेंट नहीं करूंगा, तो उसमें पहला केस हो ही नहीं सकता। इस वाले केस में देखो, इस वाले केस में अगर, अगर क्या होता है, ऑडिटर की रिपोर्ट मतलब एजीएम ऑलरेडी हो चुकी होती है, तो इस केस में ये वाला केस पॉसिबल ही नहीं है कि ये हो जाए। क्या कि auditor report not yet provided to management TCWG। अब देखो एकदम लॉजिकल बात है, मैंने आपको बताया कौन सा केस चल रहा है कि एजीएम हो चुकी उसके बाद ऑडिटर को इवेंट का पता चला है, एजीएम हो चुकी उसके बाद ऑडिटर को इवेंट का पता चला है। एजीएम का मतलब क्या है, एजीएम हो चुका का मतलब क्या है, यानी financial statement and auditor report दोनों के दोनों किनको दे दिए गए, शेयर होल्डर्स के सामने रख दिए गए। बताओ जब ऑडिट रिपोर्ट शेयर होल्डर्स के सामने रख दी गई तो मैनेजमेंट को तो यानी पहले ही चली गई होगी, एकदम लॉजिकल बात है। पहले किसके पास आती है, सबसे पहले ऑडिटर अपनी रिपोर्ट किसको देता है, टीसीडब्ल्यूजी को देता है। टीसीडब्ल्यूजी वाले कहाँ रखते हैं, कहाँ रखते हैं, एजीएम के अंदर रखते हैं।
तो यानी लॉजिकल है, तो ये वाला केस तो हो ही नहीं सकता। बस इतना सा डिफरेंस है और कोई डिफरेंस नहीं है। क्या क्या डिफरेंस है इस वाले केस में आफ्टर फाइनेंशियल स्टेटमेंट इश्यूड वाले में? एक तो कौन सा डिफरेंस है कि जब ऑडिटर अपनी न्यू ऑडिट रिपोर्ट बनाएगा ना तो उसमें दोनों पैरा देगा, यूएम पैरा भी और अदर मैटर पैरा भी। और दूसरा डिफरेंस क्या है, नोट अमेंड वाले में ये वाला केस नहीं होगा, ऑडिट रिपोर्ट वाला ये वाला केस नहीं होगा, मॉडिफाइड ओपिनियन वाला केस नहीं होगा बस। तो ये ये स्टैंडर्ड हमारा कंप्लीट हुआ। अब इसको हम एक बार कंसेप्ट बुक से देख लेते हैं। ये देखो थोड़ा टाइम लग गया इसकी रिवीजन में, थोड़ा अच्छा स्टैंडर्ड था। देखो यहाँ पे जो डेफिनेशन वगैरह दे रखी है, जो आप एफ आर सब्जेक्ट में भी देखते हो वो डेफिनेशन वगैरह दे रखी है। फिर देखो ऑडिटर क्या क्या प्रोसीजर लगाएगा, ये मैंने आपको सारी बता दी। ऑडिटर क्या क्या देखना होता है, ये देखना होता है कि सारे सारे सब्सिक्वेंट इवेंट आइडेंटिफाइड हो गए क्या, उसको ये पता करना होता है। और उसे पता करना होता है कि अगर सारे आइडेंटिफाइड हो गए तो जिनका एडजस्टमेंट करना था उनका एडजस्टमेंट हो गया, और जिनको डिस्क्लोजर देना था उनका डिस्क्लोजर हो गया। तो वही बात यहाँ पे लिखी है सारी की सारी, मैंने सारी बातें बताई हैं आपको। फिर था स्पेसिफिक इंक्वायरी क्या क्या करेगा, तो देखो यहाँ पे कई सारे मैटर लिखे हुए हैं, इनमें एनी फाइव याद कर लेना, कोई भी एनी फाइव पॉइंट। फिर नेक्स्ट आया कि ऐसे इवेंट जो ऑडिटर को बाद में पता चले, वो तो पहले गए थे थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर ऑडिटर रिपोर्ट तक हो गए थे, लेकिन ऑडिटर को बाद में पता चले तो उनके लिए ऑडिटर क्या क्या करेगा, तो ये भी मैंने आपको सारा बता दिया। और फिर अगर ऐसे फैक्ट जो ऑडिटर को पता कब चले, बहुत ही ज्यादा लेट पता चले, मतलब एजीएम भी हो गई थी, एजीएम भी हो गई थी उसके बाद पता चले, तो ऐसे केस में ऑडिटर क्या करेगा, सेम प्रोसीजर करेगा, बस दो चीज चेंज होगी, एक तो मॉडिफिकेशन ऑफ ओपिनियन वाला केस नहीं होगा, एक तो मॉडिफिकेशन ऑफ ओपिनियन वाला केस नहीं होगा, और एक क्या होगा, देखो ये बात यहाँ पे लिखी नहीं है, मैंने समझाने के लिए बताई है कि ऑडिटर जब अपनी न्यू ऑडिट रिपोर्ट देगा, जो ऑडिटर अपनी न्यू ऑडिट रिपोर्ट देगा तो उसमें ओम पैरा भी देगा, अदर मैटर पैरा भी देगा। तो ये हमारा कंप्लीट हुआ, एकदम ईजी सा स्टैंडर्ड है, समझने के बाद अब कोई दिक्कत नहीं होगी। वैसे स्टूडेंट को समझ ही नहीं आता, वो कंफ्यूज होते रहते हैं। अब आ जाओ नेक्स्ट स्टैंडर्ड पर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट स्टैंडर्ड है। कौन सा स्टैंडर्ड है ये? SA five seventy. SA five seventy, जिसका नाम क्या है? गोइंग कंसर्न। इसका नाम क्या है देखो, गोइंग कंसर्न। तो पहले थोड़ा सा हमें समझना पड़ेगा कि है क्या गोइंग कंसर्न। तो देखो एफ आर सब्जेक्ट में आप पढ़ते हो, अपने एफ आर सब्जेक्ट में एफ आर में एक फंडामेंटल अजम्पशन होती है। क्या होती है एफ आर के अंदर? एक फंडामेंटल अजम्पशन होती है। कौन सी अजम्पशन? Going concern assumption. अब आप बोलोगे सर इसका मतलब क्या होता है, गोइंग कंसर्न अजम्पशन का मतलब क्या है? तो देखो इस अजम्पशन के अकॉर्डिंग, इस अजम्पशन के अकॉर्डिंग एंटिटी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट इस बेसिस पे बनाती है कि जो उसकी एंटिटी है वो आने वाले सालों में भी चलती रहेगी। इस अजम्पशन के अकॉर्डिंग क्या होता है, एंटिटी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट इस अकॉर्डिंग बनाती है कि उसकी एंटिटी आने वाले सालों में भी चलती रहेगी। अब देखो सेकंड पॉइंट में क्या बता दिया कि ये मैनेजमेंट की रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो क्या करे, अपनी एंटिटी के गोइंग कंसर्न को असेस करे। यहाँ पे क्या बोला कि गोइंग कंसर्न की भी एंटिटी आने वाले सालों में चलती रहेगी, बंद हो जाएगी, ये चेक कौन करेगा, ये चेक कौन करेगा? तो बोला गया कि किसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, मैनेजमेंट की रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो चेक करे कि उसकी एंटिटी आने वाले सालों में चलती रहेगी या बंद हो जाएगी। अब एक स्पेशल पॉइंट और बता देता हूँ मैं आपको यहाँ पे समझने के लिए।
कि मान लो मैनेजमेंट ने क्या करा, मैनेजमेंट ने क्या करा, अपनी एंटिटी के गोइंग कंसर्न का असेसमेंट करा और उसे पता चला कि ये जो हमारी एंटिटी है ये आने वाले सालों में क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। मैनेजमेंट क्या पता चल गया कि हमारी एंटिटी आने वाले सालों में बंद हो जाएगी। तो बताओ तो एंटिटी को क्या करना पड़ता है, तो एंटिटी को अपने financial statement going concern assumption पे नहीं बनाने होते, तो एंटिटी को अपने financial statement going concern assumption पे नहीं बनाने होते। अभी गोइंग कंसर्न अजम्पशन होती क्या है, वैसे तो आपको पता होना चाहिए, देखो आप एफआर में पढ़ते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा बता देता हूँ क्योंकि अगर आपको ये नहीं पता होगा ना तो आपको आगे का स्टैंडर्ड भी समझ नहीं आएगा। मैंने क्या बोला, अगर मैनेजमेंट, जब मैनेजमेंट क्या करता है, मान लो जब मैनेजमेंट क्या करता है, अपनी एंटिटी का गोइंग कंसर्न का असेसमेंट करता है और उसे पता चलता है कि मेरी एंटिटी आने वाले सालों में बंद हो जाएगी, हमारी एंटिटी आने वाले सालों में बंद हो जाएगी, तो, तो इसे क्या करना होता है, अपने financial statement going concern assumption पे नहीं बनाने होते। तो इसका मतलब क्या है, देखो गोइंग कंसर्न अजम्पशन पे बनाने का मतलब है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो भी आइटम दिखाए जा रहे हैं वो किस पे दिखाए जाते हैं, कैरिंग अमाउंट पे दिखाए जाते हैं, बुक वैल्यू पे दिखाए जाते हैं। लेकिन जब एंटिटी अपने financial statement going concern assumption में नहीं बनाई जाती, जब एंटिटी अपने financial statement going concern assumption पे नहीं बनाती, तब तब फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सारे अमाउंट किस पे दिखाए जाते हैं, रिलाइजेबल वैल्यू पे दिखाए जाते हैं। रिलाइजेबल वैल्यू, रिलाइजेबल वैल्यू पे क्यों दिखाए जाते हैं भाई, एंटिटी बंद होने वाली है तो हम क्या करेंगे, जितने भी एसेट्स वगैरह उनको क्या करेंगे, बेचेंगे। तो बेचेंगे तो किस पे दिखाएंगे, रिलाइजेबल वैल्यू पे। इस कारण से एंटिटी क्या दिखाएगी, फिर रिलाइजेबल वैल्यू पे दिखाती है, मतलब पूरे के पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट ही चेंज हो जाते हैं। तो ये होता है गोइंग कंसर्न का, इसलिए असेसमेंट किया जाता है, इस कारण से गोइंग कंसर्न का असेसमेंट किया जाता है। तो अब आगे स्टार्ट करते हैं, थोड़ा बेसिक था, एफआर की बातें थी, पूरी बातें एफआर की बताई है मैंने। अब यहाँ पे एक बात तो लिखी है कि मैनेजमेंट क्या करता है, गोइंग कंसर्न का असेसमेंट करता है ना, तो कम से कम इसे एक साल का तो असेसमेंट करना है, ये देखना है नेक्स्ट एक ईयर तो, तो चलेगी ना, चाहे तो ये पाँच साल का कर ले, चाहे तो ये दस साल का कर ले, लेकिन कम से कम कितने का करना है असेसमेंट, एक साल का असेसमेंट करना है। अब आ जाओ नेक्स्ट टॉपिक, फालतू टॉपिक है, क्या लिखा है, ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑडिटर, कि इस स्टैंडर्ड के अंदर ऑडिटर के क्या क्या ऑब्जेक्टिव है, ऑडिटर को क्या क्या करना है भाई, इस, इस स्टैंडर्ड के रिगार्डिंग ऑडिटर के क्या क्या ऑब्जेक्टिव हैं, ऑडिटर को क्या क्या करना है। तो देखो सबसे पहले ऑडिटर का क्या ऑब्जेक्टिव है, सबसे पहले ऑडिटर को देखना है कि मैनेजमेंट ने जो असेसमेंट करा ना, ऑडिटर उसको वैलिडेट करेगा। सबसे पहले ऑडिटर क्या करेगा कि मैनेजमेंट ने गोइंग कंसर्न का जो असेसमेंट करा उसको ऑडिटर इवैल्यूएट करेगा। मतलब ऑडिटर देखेगा कि क्या मैनेजमेंट ने सारे के सारे इवेंट्स कंसिडर कर लिए क्या, ऑडिटर देखेगा क्या मैनेजमेंट ने सारे के सारे इवेंट्स कंसिडर कर लिए क्या जिनके कारण एंटिटी के गोइंग कंसर्न पे खतरा आ सकता है, ऑडिटर ये देखेगा। और देखेगा कि क्या मैनेजमेंट ने इनके रिगार्डिंग प्लान बना रखा है क्या। तो सबसे पहले तो ऑडिटर को ये काम करना होता है कि मैनेजमेंट ने सारे के सारे इवेंट्स कंसिडर कर लिए क्या और मैनेजमेंट ने इनके रिगार्डिंग प्लान बना रखा है क्या। अब जैसे ऑडिटर को पता चल जाता है तो ऑडिटर देखता है कि मैनेजमेंट की जो गोइंग कंसर्न अजम्पशन है, इसका मतलब क्या होता है कि गोइंग कंसर्न अजम्पशन कि मतलब मैनेजमेंट जो अपने financial statement going concern basis पे बना रहा है वो वो अजम्पशन मैनेजमेंट की सही है कि नहीं। ऑडिटर जैसे ही पहला काम कर लेता है तो ऑडिटर को पता चल जाता है कि मैनेजमेंट अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो गोइंग कंसर्न बेसिस पे बना रहा है, मैनेजमेंट ये काम करके सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो इसे पता चलता है अप्रोप्रिएट है या फिर नहीं है अप्रोप्रिएट। मान लो ऑडिटर ने मैनेजमेंट का असेसमेंट करा, ऑडिटर ने क्या करा, मैनेजमेंट जो अपना असेसमेंट करता है गोइंग कंसर्न का, मैनेजमेंट ऑडिटर ने उसको इवेल्युएट करा। ऑडिटर को पता चला कि मैनेजमेंट सारे के सारे इवेंट्स सारे के सारे इवेंट्स को कंसिडर ही नहीं करता, वो उनके रिगार्डिंग प्लान वगैरह कुछ नहीं बनाता। तो ऑडिटर क्या बोल देगा, डायरेक्टली ऑडिटर बोल देगा कि जो मैनेजमेंट ने अपने financial statement going concern basis पे बनाए हैं, मैनेजमेंट ने ये काम करके एकदम गलत काम करा है, मतलब मैनेजमेंट का गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है, इनअप्रोप्रिएट है। ऑडिटर क्या बोल देगा, मैनेजमेंट का गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है, इनअप्रोप्रिएट है। और अगर ऑडिटर ने देखा कि मैनेजमेंट ने सारे के सारे इवेंट इवेंट्स कंसिडर करे हैं और उनके रिगार्डिंग प्लान भी बनाया है, तो ऑडिटर बोल देगा इसका गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है, अप्रोप्रिएट है। ऑडिटर बस इस तरह से पता लगाएगा। उसके बाद ऑडिटर को देखना होता है, ऑडिटर ने देखा कि गोइंग कंसर्न अजम्पशन मतलब मैनेजमेंट अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट किस पे बना रहा है, गोइंग कंसर्न बेसिस पे बना रहा है, मतलब ये करके तो मैनेजमेंट सही काम कर रहा है, लेकिन ऑडिटर ये चेक करेगा क्या गोइंग कंसर्न के रिगार्डिंग कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी तो एग्जिस्ट नहीं करती ना। ये ऑडिटर को चेक करना पड़ेगा कि कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है या फिर नहीं करती। मतलब ऑडिटर ने देखा कि मैनेजमेंट अपने financial statement going concern basis पे बना के, मतलब अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अमाउंट को कैरिंग अमाउंट पे बुक वैल्यू पे दिखा के तो सही काम कर रहा है, लेकिन हो सकता है कि गोइंग कंसर्न पे क्या हो, एंटिटी के गोइंग कंसर्न पे बहुत बड़ा डाउट आ रहा हो, क्या आ रही हो, बहुत खतरनाक अनसर्टेनिटी आ रही हो। तो ऑडिटर देखता है कि क्या अनसर्टेनिटी आ रही है या फिर नहीं आ रही। अब ये सारे काम ऑडिटर करता कैसे है ये हम इस स्टैंडर्ड में समझेंगे। ये तो अब तक हमने क्या देखा ऑडिटर के ऑब्जेक्टिव के ऑडिटर को करना क्या क्या है। तो अब आ जाओ नेक्स्ट टॉपिक पर। ये देखो हम एग्जाम्पल भी लेते हैं, लेकिन ये रेगुलर लेक्चर में समझते हैं, वैसे आपको समझ आ जाएगा, टेंशन मत लो। अब देखो इवेंट्स, अब हम क्या देखने जा रहे हैं, event that may affect the going concern. अब आप बोलोगे सर ये समझने क्या जा रहे हैं इवेंट्स। अब हम वो इवेंट देखने जा रहे हैं जिससे कि गोइंग कंसर्न पे खतरा आ सकता है। हम वो इवेंट देखने जा रहे हैं जिससे कि जिससे कि एंटिटी की गोइंग कंसर्न पे खतरा आ, आ, आ सकता है। अब आप बोलोगे सर ये इवेंट्स किसको कंसिडर करने हैं, बताओ। गोइंग कंसर्न अजम्पशन का, गोइंग कंसर्न का असेस करना कि एंटिटी गोइंग कंसर्न रहेगी कि नहीं, किसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है, मैनेजमेंट की। तो ये इवेंट्स भी किसको कंसिडर करने होंगे, मैनेजमेंट को कंसिडर करने होंगे। मैनेजमेंट को देखना होगा क्या इनमें से कोई इवेंट हो रहा है क्या, क्या इनमें से कोई इवेंट हो रहा है क्या। अगर हो रहा होगा तो मैनेजमेंट को उनके रिगार्डिंग प्लान बनाने पड़ेंगे। बस वो टॉपिक देखने जा रहे हैं हम। हम वो इवेंट देखने जा रहे हैं जिससे कि एंटिटी के गोइंग कंसर्न पे खतरा आ सकता है, जिससे कि एंटिटी आने वाले सालों में बंद हो सकती है, वो इवेंट देखने जा रहे हैं। इन इवेंट को तीन कैटेगरी में बांटा गया, फाइनेंशियल इंडिकेशन, ऑपरेटिंग इंडिकेशन और अदर इंडिकेशन। फाइनेंशियल इंडिकेशन कि एंटिटी की आर्थिक स्थिति खराब होने से हो सकता है कि एंटिटी फ्यूचर में बंद हो जाए, तो ये कौन कौन सी इंडिकेशन हो सकती है, एकदम सिंपल पॉइंट्स है, स्पीड से बता रहा हूँ। मैनेजमेंट ने देखो ये काम कौन करता है, मैनेजमेंट करता है, तो मैं मैनेजमेंट ही बोलूंगा। मैनेजमेंट ने देखा कि हमारे एंटिटी में क्या हो रहा है, नेगेटिव कैश फ्लो जा रहे हैं, हमारे कैश फ्लो एकदम नेगेटिव है, मतलब पेमेंट ज्यादा हो रही है, रिसिप्ट कम हो रही है, मतलब एंटिटी का गोइंग कंसर्न खतरे में है। मैनेजमेंट देखा कि हमारे जो रेशियो है वो एडवर्स है, मतलब ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो ये सब क्या है, एकदम एडवर्स है, तो यानी गोइंग कंसर्न खतरे में है। मैनेजमेंट ने देखा कि हमारे एंटिटी क्या हो रहे हैं, भयंकर रूप से नुकसान हो रहे हैं, यानी गोइंग कंसर्न खतरे में है। एक और देखो एग्जाम्पल कि Inability to pay creditors on due date, कि जो एंटिटी है, एंटिटी अपने क्रेडिटर्स को ड्यू डेट पे पेमेंट नहीं कर पा रही है। क्या लिखा है? इनएबिलिटी। ऐसा नहीं बोलता मैं कि जानबूझ के पेमेंट नहीं करी, क्या हो रहा है, मैनेजमेंट अपने क्रेडिटर्स को ड्यू डेट पे पेमेंट नहीं कर पा रहा। क्यों नहीं कर पा रहा? उनके पास पैसे ही नहीं है। तो बताओ यानी एंटिटी के गोइंग कंसर्न पर क्या है, खतरा है। एंटिटी के गोइंग कंसर्न पर क्या है, खतरा है। ऐसी एक और चीज लिख दी कि एंटिटी पे नहीं करी, एंटिटी के क्रेडिटर्स ने क्या कर लिया, अपना सपोर्ट विड्रॉ कर लिया, मतलब एंटिटी के क्रेडिटर्स अब एंटिटी को सपोर्ट भी नहीं करे। क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि एंटिटी उनको टाइम टू टाइम पेमेंट नहीं करती। तो वही बातें लिखी हैं। एक और देख लो पॉइंट इसमें, inability to inability to comply with terms of loan, कि एंटिटी ने लोन ले रखा है लेकिन एंटिटी क्या नहीं करती, time to time entity time to time interest और प्रिंसिपल का रीपेमेंट नहीं कर पा रही, एंटिटी टाइम टू टाइम नहीं कर पा रही, क्यों? उनके पास पैसा ही नहीं है। तो यानी एंटिटी के गोइंग कंसर्न को खतरा है। तो ये हमने कुछ एग्जाम्पल देख लिए। अब ऑपरेटिंग देख लो एग्जाम्पल कि एंटिटी ऑपरेट ना कर पाए, उसके कारण हो सकता है कि एंटिटी क्या हो जाए, फ्यूचर में बंद हो जाए, उनके गोइंग कंसर्न पे खतरा आ जाए। जैसे एंटिटी के जो की कस्टमर थे, जो बड़े बड़े अमाउंट में क्या करते थे, ऑर्डर देते थे, वही चले गए, वही छोड़ के चले गए दूसरे कंपटीटर के पास। या फिर क्या हो गया, एंटिटी का की मैनेजमेंट चला गया, एंटिटी के जो बड़े बड़े मैनेजमेंट के लोग थे, जो एक्सपीरियंस बंदे थे, जो पूरा काम संभालते थे, बताओ वही चले गए, तो हो सकता है कि एंटिटी बंद हो जाए। तो इनसे क्या हो सकता है, एंटिटी बंद हो सकती है। ऐसे नहीं कि गारंटी बंद हो जाएगी। तो अब होता है कि अब क्या करना पड़ता है, अगर ऐसा काम हो जाता है ना, एंटिटी की कस्टमर चले जाते हैं, उनके की मैनेजमेंट के लोग छोड़ के चले जाते हैं, तो एंटिटी को प्लान बनाना पड़ता है कि अब हम क्या करें। अगर वो प्लान नहीं बनाते ना, तो फिर गारंटी है कि एंटिटी क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। ये होता है। और एग्जाम्पल लूँ, लेबर डिफिकल्टीज, कि मान लो पूरे लेबर ने क्या कर दी, स्ट्राइक वगैरह कर दी, क्या कर दी, स्ट्राइक कर दी। तो अगर मान लो मैनेजमेंट के लोग कुछ प्लान नहीं बनाते उनके रिगार्डिंग कि भैया इन्होंने स्ट्राइक करा के वो प्ला, कुछ प्लान नहीं बनाते और उस स्ट्राइक को खत्म करने का, तो क्या हो जाएगी, एंटिटी फ्यूचर में बंद हो जाएगी। लेकिन अगर वो प्लान बना लेते हैं तो क्या होगा, तो वो बच जाएगी एंटिटी। तो ये होता है। और देख लो कोई एग्जांपल कि हाईली सक्सेसफुल कंपटीटर क्या हुआ, मार्केट में क्या हो गया, एक नया कंपटीटर आ गया, बहुत तगड़ा कंपटीटर आ गया, जिससे कि एंटिटी की सेल्स होना सब बंद हो गई, एकदम कम होगी सेल्स वगैरह, तो यानी एंटिटी के गोइंग कंसर्न पे क्या हो गया, खतरा आ गया, तो इससे भी खतरा आ जाता है। और अब देख लो कुछ अदर इंडिकेशन, अदर इंडिकेशन क्या क्या हो सकती हैं। पहले हमने देखी फाइनेंशियल इंडिकेशन कि आर्थिक स्थिति खराब हो जाए एंटिटी की, या फिर फिर हमने देखी ऑपरेटिंग की एंटिटी ऑपरेट ही ना कर पाए। अब हम देख रहे हैं कुछ अदर इंडिकेशन, एकदम सिंपल लिखे हैं, एकदम logical point. Non compliance with laws and regulation, कि एंटिटी कुछ लॉज एंड रेगुलेशन को कंप्लायंस नहीं कर रही, जिससे क्या हो सकता है, एंटिटी का लाइसेंस ही कैंसिल हो सकता है, यानी एंटिटी के गोइंग कंसर्न पर खतरा आ सकता है। फिर देखो क्या है, एंटिटी पे पेंडिंग लीगल प्रोसीडिंग्स में which may result in which may result in claims that entity may not satisfy. मतलब इसका मतलब समझाता हूँ, इस भी पॉइंट को समझो कि एंटिटी पे कुछ ऐसे केस चल रहे हैं, एंटिटी पे कुछ ऐसे केस चल रहे हैं, अगर मान लो एंटिटी को केस हार गई ना, तो एंटिटी पे इतनी भयंकर पेनल्टी आ जाएगी, इतनी भयंकर पेनल्टी आ जाएगी कि एंटिटी उनको सेटिस्फाई नहीं कर पाएगी, उनका पेमेंट ही नहीं कर पाएगी, यानी एंटिटी बंद हो जाएगी। यानी ये भी क्या है, गोइंग कंसर्न पे खतरा आ रहा है, यानी एक भी क्या हो गई, एक इवेंट हो गई।
एक और देख लो कि लॉज रेगुलेशन में चेंजेस हो गए जिससे एंटिटी का क्या हो रहा है, एडवर्स इफेक्ट आ रहा है। कि मान लो गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, एंटिटी जिस प्रोडक्ट में डील करती थी वो प्रोडक्ट ही बैन कर दिया, तो ये भी क्या गोइंग कंसर्न पे खतरा है। लास्ट पॉइंट और देखो डी कैट अनइंश्योर्ड कैटास्ट्रोफे। पहले समझो कैटास्ट्रोफे क्या होते हैं, जो अपने बाढ़ भूकंप ये सब होते हैं, आग लगने ये सब क्या है कैटास्ट्रोफे। तो मान लो एंटिटी ने क्या नहीं कर रखा, अपने स्टॉक वगैरह का इंश्योरेंस नहीं कर रखा, क्या नहीं करवा रखा अपने स्टॉक वगैरह का एंटिटी ने इंश्योरेंस नहीं करवा रखा। अब बताओ बाढ़ भूकंप ये क्या बता क्या आता है क्या, तो कभी भी आ सकते हैं, यानी एंटिटी का क्या है बताओ, गोइंग कंसर्न खतरे में है। क्यों? अगर मान लो बाढ़ आ गई, भूकंप आ गया, आग लग गई, तो एंटिटी का स्टॉक वगैरह सब नष्ट हो जाएगा और एंटिटी को एक भी पैसा नहीं मिलेगा। इस कारण से यहाँ पे भी एंटिटी का गोइंग कंसर्न खतरे में है। तो ये सब कुछ इवेंट कंडीशन होते हैं जिससे एंटिटी को पता लग जाता है कि हमारा गोइंग कंसर्न खतरे में है। फिर एंटिटी क्या करते हैं, फिर मैनेजमेंट के लोग क्या करते हैं, इनके रिगार्डिंग प्लान बनाते हैं। तो ये होता है, ये सारे काम किसको करने होते हैं, मैनेजमेंट को देखने होते हैं। मैनेजमेंट को देखना होता है कि हमारी एंटिटी में ऐसे कोई इवेंट कंडीशन तो नहीं हो रही, उसे देखना पड़ता है कि इनमें से कुछ इवेंट कंडीशन तो नहीं हो रही, और अगर हो रहे होते हैं तो मैनेजमेंट को उनसे डील करने के लिए कुछ प्लान बनाने होते हैं। और अगर मान लो मैनेजमेंट प्लान नहीं बनाता तो सीधे क्या हो जाता है, उसका going concern in going concern assumption inappropriate हो जाती है। तो ये हमने देख लिया। अब आ जाओ ऑडिटर के काम। ऑडिटर को क्या करना है, एकदम सिंपल सिंपल काम, एकदम लॉजिकल काम है। सबसे पहले रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर। सबसे पहले क्या है रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर। सबसे पहले एकदम लॉजिकल काम करेगा। सबसे पहले ऑडिटर जाके मैनेजमेंट से पूछेगा, क्या भाई मैनेजमेंट, क्या तूने अपने गोइंग कंसर्न का असेसमेंट कर लिया क्या? मैनेजमेंट से पूछेगा भाई बता तूने क्या अपने गोइंग कंसर्न का असेसमेंट कर लिया क्या, कि भाई इवेंट कंडीशन मतलब तूने अपने इवेंट कंडीशन वगैरह आइडेंटिफाई कर लिया क्या और उनके रिगार्डिंग प्लान बना लिया क्या, ये पूछेगा। तो अगर इसे पता चलता है, ये पूछने पर, इंक्वायरी करने पर मैनेजमेंट पता चलता है कि मैनेजमेंट ने क्या कर लिया, अपने गोइंग कंसर्न का असेसमेंट कर लिया। अगर ऑडिटर को पता चलता है मैनेजमेंट से इंक्वायरी करने पर कि मैनेजमेंट ने ऑलरेडी ही अपने गोइंग कंसर्न का असेसमेंट कर लिया, तो ये ऑडिटर से डिस्कस करेगा, बता तुझे क्या क्या इवेंट्स मिले। ऑडिटर क्या करेगा, मैनेजमेंट से पूछेगा, पूछेगा बता तुझे क्या क्या इवेंट्स मिले, उसे इवेंट्स पूछेगा और पूछेगा क्या तूने वास्तव में सारे के सारे इवेंट्स तो आइडेंटिफाई कर लेना। ऑडिटर ये भी पूछेगा। मैंने दो बात पूछेगा, बता तुझे क्या क्या इवेंट्स मिले और क्या तूने सारे के सारे इवेंट्स कंसिडर कर लेना। और फिर ऑडिटर बोलेगा, पूछेगा मैनेजमेंट से क्या तूने इनके रिगार्डिंग प्लान बना लिया क्या। ऑडिटर क्या पूछेगा, क्या इनके रिगार्डिंग तूने प्लान बना लिया क्या, प्लान बना लिया क्या। अब मान लो मैं बता देता हूँ समझाने के लिए, मान लो यहाँ पे मैनेजमेंट बोल देता है कि मैंने कोई प्लान नहीं बनाया। फिर ऑडिटर बोलेगा देख प्लान बना, यहाँ पे बहुत जरूरी है प्लान बना। ऑडिटर को मान लो पता चलता है मैनेजमेंट से इंक्वायरी करके कि मैनेजमेंट ने मान लो कोई प्लान नहीं बनाया, तो ऑडिटर क्या बोलेगा मैनेजमेंट को, बोलेगा तुरंत प्लान बना, प्लान बनाना बहुत जरूरी है। और अगर मान लो फिर भी मैनेजमेंट बोल देता है कि मैं तो कोई प्लान नहीं बनाऊंगा, तो ऑडिटर बोल देगा, साफ बोल देगा कि तेरा गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है, इनअप्रोप्रिएट है। तेरा गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है, ऑडिटर साहब बोल देगा तेरी गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है, इनअप्रोप्रिएट है। इसका मतलब क्या है कि मतलब तूने जो अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट गोइंग कंसर्न बेसिस पे बनाए हैं, ये करके तूने एकदम गलत काम किया, ये बोल देगा ऑडिटर डायरेक्टली। तो ये काम करेगा ऑडिटर।
अब देखो ऑडिटर ने क्या करा बताओ, ऑडिटर प्रोसीजर करा है, सबसे पहले मैनेजमेंट से पूछता है कि क्या तूने अपना गोइंग कंसर्न असेसमेंट कर लिया क्या। तो हमने ये तो देख लिया, अगर वो कर लेता है तो ऑडिटर को क्या क्या करना है। अगर मान लो अभी तक मैनेजमेंट ने अभी तक मैनेजमेंट ने अपनी एंटिटी का गोइंग कंसर्न असेसमेंट नहीं करा, नॉट येट परफॉर्म्ड, तो ऑडिटर क्या करेगा, मैनेजमेंट के पास गुस्से में जाएगा और उसको पूछेगा basis for use of going concern assumption. क्या करेगा, अगर मान लो मैनेजमेंट ने अभी तक अपनी एंटिटी का गोइंग कंसर्न असेसमेंट नहीं करा है, अभी तक अपनी एंटिटी का गोइंग कंसर्न असेसमेंट नहीं करा है, तो ऑडिटर मैनेजमेंट के पास गुस्से में जाएगा, गुस्से में जाकर बोलेगा मैनेजमेंट को कि बता तू किस बेसिस पर तू किस बेसिस पर अपने financial statement going concern assumption पे बना रहा है। मैनेजमेंट को बोलेगा कि बता जब तक तूने अभी तक अब ये नहीं देखा कि मेरी एंटिटी आने वाले सालों में चलती रहेगी कि नहीं चलेगी, उसके बाद भी तो अपने financial statement going concern basis पे बना क्यों रहा है, ये पूछेगा सबसे पहले तो। और उसके बाद भी ऑडिटर को कुछ काम करना रहेगा, वो क्या करेगा वो अभी हम आगे देखेंगे। तो ये काम ऑडिटर को करना है। क्या क्या करना है रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर में, सबसे पहले तो ऑडिटर ये देखेगा क्या मैनेजमेंट ने अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर ली है क्या, क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है गोइंग कंसर्न का असेसमेंट करना। तो अगर उसने पहले कर लिया ये काम, अगर मैनेजमेंट ने ये काम ऑलरेडी कर लिया है, तो ऑडिटर डिस्कस करके पूछेगा मैनेजमेंट से, बता तेरे को कौन कौन से इवेंट्स मिले, और मैनेजमेंट से ये भी पूछ लेगा क्या तूने सारे के सारे इवेंट्स आइडेंटिफाई कर लिए, और फिर मैनेजमेंट से पूछेगा क्या तूने इनके रिगार्डिंग प्लान भी बनाया है क्या, क्योंकि प्लान बनाना बहुत जरूरी होता है, क्या इनके रिगार्डिंग तूने प्लान बना लिया है क्या। और अगर उसे पता चला कि मैनेजमेंट ने अभी तक असेसमेंट ही नहीं करा है, तो ऑडिटर गुस्से में जाके मैनेजमेंट को बोलेगा ये बता जब तक जब अभी तक तूने जब अभी तक तूने अपना असेसमेंट ही नहीं करा है गोइंग कंसर्न असेसमेंट, तो फिर तू किस बेसिस पर अपनी financial statement going concern assumption के बेसिस पे बना रहा है, ये पूछेगा। अब देखो यहाँ पे एक नोट और लिख दिया, यहाँ पे क्या लिख दिया कि ऑडिटर को क्या करना है, ऑडिटर को थ्रू आउट द ऑडिट अलर्ट भी रहना होगा। ऑडिटर को क्या करना होगा, ऑडिटर को थ्रू आउट द ऑडिट मतलब पूरी ऑडिट के दौरान ऑडिटर को खुद को भी अलर्ट रहना होगा कि कोई इवेंट तो नहीं हो रही ना जिनसे गोइंग कंसर्न पे क्या आ रहा हो, खतरा आ रहा हो। मैंने क्या बताया था, ये इवेंट्स कंडीशन ये चेक करना किसका काम होता है, ये ऐसा कोई इवेंट हो रहेगा किसका काम होता है, मैनेजमेंट का काम होता है। लेकिन यहाँ पे बोल दिया कि ऑडिटर जब अपनी ऑडिट कर रहा है ना, ऑडिटर जब अपनी ऑडिट कर रहा है तो उसके दौरान, ऑडिट के दौरान ऑडिटर को भी क्या रहना है, अलर्ट रहना है, ऑडिटर को भी सतर्क रहना है कि ऐसे कोई इवेंट तो नहीं हो रहे ना, ऑडिटर को भी इन इवेंट के रिगार्डिंग सतर्क रहना है। तो ये बात और बोल दी स्पेशल। तो देखो अभी तक हमने क्या देखी ऑडिटर की रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर देखी है, रिस्क असेसमेंट। अब देखो एडिशनल प्रोसीजर ऑडिटर क्या करेगा, एडिशनल प्रोसीजर क्या करेगा, इसमें आगे का मत पढ़ो, ये कंफ्यूज करेगा, बस ये देखो अब ऑडिटर को आगे क्या करना है, फर्दर ऑडिट प्रोसीजर क्या होगी, एडिशनल प्रोसीजर क्या होगी। अब देखो ऑडिटर को एडिशनल प्रोसीजर क्यों लगानी है, ताकि ऑडिटर ये डिटरमाइन कर पाए कि मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है कि नहीं करती। देखो ऑब्जेक्टिव में भी हमने देखा था ऑडिटर का ऑब्जेक्टिव क्या क्या था, ऑडिटर का ऑब्जेक्टिव में आओ टॉपिक में, ऑडिटर का ऑब्जेक्टिव टॉपिक देखो इसके ऑब्जेक्टिव क्या क्या थे। पहला ऑब्जेक्टिव था कि मैनेजमेंट के असेसमेंट को एवेल्युएट करता है कि मैनेजमेंट ने सारे के सारे इवेंट कंसिडर कर लिए क्या और उनका प्लान बना लिया क्या। फिर ऑडिटर देखता है किसी गोइंग कंसर्न अजम्पशन अप्रोप्रिएट है कि नहीं, और जैसे उसे पता चलता है कि गोइंग कंसर्न अजम्पशन अप्रोप्रिएट है तो ऑडिटर चेक करता है कि मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है या फिर नहीं करती, ये उसे चेक करना होता है। तो अब एडिशनल ऑडिट प्रोसीजर से ऑडिटर को यही बात पता चलेगी कि क्या गोइंग कंसर्न अजम्पशन पे मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है या फिर नहीं करती। तो ऑडिटर को देखो क्या क्या काम करने पड़ेंगे, एकदम लॉजिकल काम दे रखे हैं, एकदम लॉजिकल बातें दे रखी हैं।
अब इसमें जो पहला पॉइंट है ना, ये कोई एडिशनल प्रोसीजर नहीं है, एकदम लॉजिकल बात लिखी है, एकदम सिंपल। क्या लिखा है, where management not yet performed assessment. देखो कौन सी बात लिखी है, अभी हमने क्या देखी ऑडिटर की, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर देखी। क्या देखी अभी अभी हमने ऑडिटर की, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर। इसमें हमने एक केस देखा था रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर में, अभी हमने एक केस देखा था कि अगर मान लो मैनेजमेंट ने अभी तक क्या नहीं किया करा, अपने गोइंग कंसर्न का असेसमेंट नहीं करा, कि मैनेजमेंट ने अभी तक सबसे मेन काम ही नहीं करा, अपने गोइंग कंसर्न का असेसमेंट ही नहीं करा, तो एक ऑडिटर क्या करता है, सबसे पहले तो गुस्से में जाकर मैनेजमेंट को बोलता है कि भाई तूने अभी तक गोइंग कंसर्न का असेसमेंट ही नहीं करा, फिर भी तू किस बेसिस पर अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट गोइंग कंसर्न के बेसिस पर बना रहा है, एक तो ये बात पूछता है। उसके बाद ऑडिटर क्या करता है, उसके बाद देखो ऑडिटर क्या करता है, वो यहाँ पे बता रखा है। उसके बाद ऑडिटर क्या करेगा, मैनेजमेंट को रिक्वेस्ट करेगा कि असेसमेंट कर, ये तो मेन काम है। यहाँ पे क्या करेगा, मैनेजमेंट को गुस्से में बोलेगा, रिक्वेस्ट नहीं करेगा, यहाँ पे लिख दिया इन्होंने रिक्वेस्ट, कुछ रिक्वेस्ट नहीं करेगा, मैनेजमेंट को गुस्से में बोलेगा कि असेसमेंट कर, तुरंत असेसमेंट कर, क्योंकि सबसे मेन काम है, इसके बिना तो फिर मैं ऑडिट नहीं करूंगा, सबसे मेन काम है, क्योंकि अगर तू यही नहीं कर रहा ना तो फिर मेरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का देखने का मतलब ही नहीं है। क्यों क्यों मतलब नहीं है, क्यों मान लो अगर गोइंग कंसर्न अजम्पशन ही खराब है तो बताओ, यानी एंटिटी ने जो अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रखे हैं वो किस पे बना रखे हैं, कैरिंग अमाउंट पे बना रखे हैं, जबकि किस पे बनने चाहिए थे, रियलाइजेबल वैल्यू पे बनने चाहिए थे, यानी कि पूरे के पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट ही खराब है, ये है इसका मतलब। इस कारण से तो अगर मैनेजमेंट ने अभी तक असेसमेंट ही नहीं कर रखा तो, तो गुस्से में जाके मैनेजमेंट को बोलेगा सबसे पहले तू क्या कर, सबसे पहले तू क्या कर, इसका असेसमेंट कर, अपना गोइंग कंसर्न का क्या कर, गोइंग कंसर्न का असेसमेंट कर और प्लान बना, और क्या कर, प्लान बना उनके रिगार्डिंग। एक तो असेसमेंट कर, देख कौन कौन से इवेंट से तेरे गोइंग कंसर्न को खतरा आ रहा है, एक तो असेसमेंट कर और उनके रिगार्डिंग, उन खतरों से बचने के रिगार्डिंग प्लान भी बना। ये काम करना है सबसे पहले तो। अब आ जाओ एडिशनल प्रोसीजर। अब एडिशनल प्रोसीजर क्या करेगा, अब आ जाओ, और एकदम लॉजिकल है एडिशनल प्रोसीजर भी। अब देखो तो क्या करना है, evaluate the management plan for future action. देखो मैनेजमेंट क्या करता है, अपने गोइंग कंसर्न अपने गोइंग कंसर्न का क्या करता है, अपने एंटिटी के गोइंग कंसर्न का असेसमेंट करता है, असेसमेंट करता है कि एंटिटी आने वाले सालों में चलती रहेगी कि नहीं चलती रहेगी, असेसमेंट करता है। मतलब वो कई सारे इवेंट्स कंसीडर करता है, कई सारे इवेंट देखता है कि हमारी एंटिटी में ये इवेंट्स हुए हैं कि नहीं हुए, वो उनके रिगार्डिंग प्लान बनाता है। तो क्या करेगा, जो मैनेजमेंट ने प्लान बनाए ना, जो भी मैनेजमेंट ने प्लान बनाए हैं उन इवेंट से डील करने के लिए जिनसे कि क्या हो रहा है, गोइंग कंसर्न पे खतरा आ रहा है, उनको ऑडिटर इवैल्यूएट करेगा, उनको ऑडिटर क्या करेगा, इवैल्यूएट करेगा, चेक करेगा कि ये प्लान अच्छे हैं या फिर बस ठीक ठाक है। अगर मान लो ये प्लान जो मैनेजमेंट ने बना रखे हैं ये प्लान बहुत ही ज़्यादा तगड़े हुए, बहुत ही ज़्यादा तगड़े हुए, तो ऑडिटर डायरेक्टली क्या बोल देगा कि यहाँ पे कोई भी मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट नहीं करती। ऑडिटर डायरेक्टली बोल क्या बोल देगा कि एंटिटी के गोइंग कंसर्न अजम्पशन है वो अप्रोप्रिएट है और ना ही कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है। लेकिन मान लो ऑडिटर ने देखा, ऑडिटर ने देखा कि मैनेजमेंट के प्लान ठीक ठाक हैं, बेकार है, तो ऑडिटर बोल देगा कि एंटिटी का गोइंग कंसर्न अजम्पशन तो अप्रोप्रिएट है, लेकिन गोइंग कंसर्न पे क्या है, साथ ही साथ मटेरियल अनसर्टेनिटी भी है, मतलब बहुत खतरनाक डाउट भी आ रहा है कि हो सकता है कि एंटिटी बंद हो जाए। एंटिटी ने तो मतलब क्या करा है, एंटिटी ने तो सही काम किया है अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट गोइंग कंसर्न पे बना के, लेकिन क्या है फिर भी गोइंग कंसर्न पे बहुत बड़ा डाउट आ रहा है। ये बात ऑडिटर समझ लेगा।
तो इस तरह से ऑडिटर क्या करेगा, मैनेजमेंट के प्लान को वैलिडेट करेगा। अब देखो जो सेकंड पॉइंट है ना, ये भी प्लान से रिलेटेड है। क्या लिखा है, अगर एंटिटी ने क्या कर रखा है, अपना कैश फ्लो फोरकास्ट बना रखा है। कैश फ्लो फोरकास्ट मतलब एंटिटी ने फ्यूचर ईयर्स के रिगार्डिंग कुछ कैश फ्लोज बना रखे हैं कि फ्यूचर ईयर्स में उसके कैसे कैसे कैश फ्लोज होंगे। तो ये भी क्या है कि फ्यूचर ईयर्स में क्या कैश फ्लोज होंगे, ये भी एक तरह से क्या प्लान है। तो ऑडिटर क्या करेगा, एंटिटी के कैश फ्लोज देख लेगा। तो ऑडिटर क्या करेगा, एंटिटी के क्या देख लेगा, फ्यूचर कैश फ्लो देख लेगा। और ऑडिटर ने देखा कि एंटिटी के फ्यूचर कैश फ्लोज में बेकार स्थिति आ रही है, तो ऑडिटर क्या बोल देगा, यहाँ पे क्या है, एंटिटी की क्या है, गोइंग कंसर्न पे मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है। लेकिन ऑडिटर ने देखा, ऑडिटर ने देखा कि एंटिटी के फ्यूचर कैश फ्लोज में क्या हो रहे हैं, बहुत अच्छी स्थिति आ रही है, बहुत अच्छी क्या हो रही है, पोजीशन आ रही है। तो ऑडिटर बोल देगा कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट नहीं करती। लेकिन यहाँ पे आईसी ने एक स्पेशल बात लिख दी कि ऑडिटर फ्यूचर कैश फ्लो देखने से पहले, ऑडिटर एंटिटी के फ्यूचर कैश फ्लो देखने से पहले एक चीज वैलिडेट करेगा। क्या क्या करेगा कि एंटिटी ने जो फ्यूचर कैश फ्लोज बनाए हैं ये सही तो बनाए हैं ना। आप बताओ ये क्या है, फ्यूचर के कैश फ्लोज है, ये फ्यूचर के कैश फ्लोज है, मतलब ऐसी चीज जो अभी तक हुई नहीं है। तो हो सकता है ना एंटिटी इसके अंदर कुछ भी डाटा डाल दे, एकदम फर्जी डाटा डाल दे, कुछ भी यूज कर ले, एकदम गलत बातें दिखा दे। इस कारण से ऑडिटर इवैल्यूएट करेगा कि इस कैश फ्लो फोरकास्ट में, इन फ्यूचर कैश फ्लोज में जो भी डाटा यूज़ किया गया है वो एकदम सही है ना, और जो भी अजम्पशन यूज़ करी गई है वो भी एकदम सही है ना। जैसे एक एग्जाम्पल लेता हूँ, एक एग्जाम्पल लेता हूँ कि मान लो क्या हुआ, एक इवेंट हुआ कि एंटिटी जिस प्रोडक्ट में डील करती थी ना, गवर्नमेंट ने उसको बैन कर दिया। यानी क्या हो गया बताओ, एंटिटी के गोइंग कंसर्न पे खतरा आ गया। तो एंटिटी ने क्या करा, एक प्लान बनाया कि हम क्या करेंगे, न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे। तो एंटिटी ने उसके रिगार्डिंग कैश फ्लो फोरकास्ट बना लिया कि इस प्रोडक्ट से हमको क्या क्या कैश फ्लोज होंगे, कैश फ्लो फोरकास्ट बनाया। तो ऑडिटर ने देखा कि एंटिटी ने जो डाटा यूज करा ना उसमें क्या करा एंटिटी ने, उसमें अच्छी अच्छी बातें तो दिखा दी इस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग कि कितनी सेल होगी, लेकिन ऑडिटर ने देखा कि ये एंटिटी जब न्यू प्रोडक्ट लाएगी ना तो उसके लिए रिगार्डिंग एंटिटी को न्यू मशीनरी भी चाहिएगी और न्यू मशीनरी के लिए उनको स्टाफ को ट्रेनिंग भी देनी पड़ेगी। लेकिन एंटिटी ने इस फ्यूचर कैश फ्लोज में वो सारी बातें कंसिडर ही नहीं करी। तो ऑडिटर ये भी चेक कर लेगा कि एंटिटी ने जो फ्यूचर कैश फ्लो बना रखे हैं ये सही बना रखे हैं कि नहीं बना रखे। अगर एंटिटी ने फ्यूचर कैश फ्लोज एकदम गलत बना रखे हैं तो ऑडिटर इनको चेक ही नहीं करेगा, ऑडिटर मानेगा कि एंटिटी ने कोई प्लान ही नहीं बना रखा। और अगर एंटिटी मानो कोई प्लान ही नहीं बनाती तो ऑडिटर क्या बोल देता है, सीधे ही ऑडिटर सीधे ही बोल देता है कि एंटिटी का जो गोइंग कंसर्न अजम्पशन है वो क्या है, इनअप्रोप्रिएट है, अगर एंटिटी प्लान ही नहीं बनाती तो। तो देखो ये वाला टॉपिक भी हमारा, ये वाला पॉइंट भी हमारा कंप्लीट हुआ। तो देखो ऑडिटर ने पता क्या क्या करा एडिशनल प्रोसीजर में। सबसे पहले वो देखता है कि मैनेजमेंट ने जो प्लान बना रखा है इन इवेंट्स के रिगार्डिंग वो प्लान अच्छा है कि नहीं। अगर वो प्लान तगड़ा है तो ऑडिटर डायरेक्टली डायरेक्टली बोल देगा कि यहाँ पे कोई भी मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट नहीं करती। लेकिन उसने देखा कि प्लान बस ठीक ठाक ही है तो ऑडिटर बोलेगा क्या है, मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करेगी। और यहाँ पे एक स्पेशल पॉइंट और दे दिया कि मान लो मैनेजमेंट ने क्या कर रखा है, कैश फ्लो फोरकास्ट भी बना रखे हैं, तो ऑडिटर उनको चेक, उनको भी क्या कर सकता है, ऑडिटर चेक कर सकता है। लेकिन उसके लिए ऑडिटर को सबसे पहले तो ये चेक करना पड़ेगा कि एंटिटी ने जो कैश फ्लो फोरकास्ट बनाए हैं वो भी रिलायबल है कि नहीं, वो एंटिटी ने फर्जी तो नहीं बनाए, ये चेक करना होगा। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट, ये पॉइंट हमेशा काम नहीं आएगा। ये क्या लिखा है, कंसिडर एनी एडिशनल फैक्ट्स, मतलब यहाँ पे किसकी बात हो रही है, सब्सिक्वेंट इवेंट की बात हो रही है। सब्सिक्वेंट इवेंट कि अगर मान लो कोई सब्सिक्वेंट इवेंट होता है उस इवेंट के रिगार्डिंग तो ऑडिटर उसको भी कंसिडर कर ले। एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ कि मान लो क्या इवेंट हुआ था, मान लो कि गवर्नमेंट ने क्या कर दिया था कि एंटिटी जिस प्रोडक्ट में डील करती थी गवर्नमेंट ने उस प्रोडक्ट को क्या कर दिया था, बैन कर दिया था। गवर्नमेंट ने इस प्रोडक्ट को बैन कर दिया था। लेकिन थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद क्या इवेंट हुआ, थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद क्या हुआ, गवर्नमेंट ने अपना बैन हटा दिया। बताओ गवर्नमेंट ने जब अपना बैन ही हटा दिया यानी वो इवेंट बचा ही नहीं, यानी अब कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट ही नहीं करती। इस कारण से बोला गया कि ऑडिटर को क्या करना है, सब्सिक्वेंट इवेंट को भी कंसिडर करना है। इस कारण से ऑडिटर को क्या करना है, सब्सिक्वेंट इवेंट को भी कंसिडर करना है। अब देखो लास्ट पॉइंट आ गया जो हर जगह घुस जाता है, हर जगह घुस जाता है, क्या, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन। ऑडिटर बोलेगा मैनेजमेंट को कि लिख करके दे कि जो भी इवेंट कंडीशन हुए हैं सारे के सारे तूने आइडेंटिफाई कर लिए और उनके रिगार्डिंग तूने प्लान भी बना लिए और प्लान जो तूने बनाए हैं वो अच्छे बनाए हैं, ऐसे फर्जी प्लान नहीं बनाए। बस ये बात लिखा के लिए लिखा, यानी फालतू सी बात। तो ये हो गई ऑडिटर की प्रोसीजर कंप्लीट। अब देखो ऑडिटर ने सारी बातें पता कर ली, क्या क्या बातें पता कर ली उसने, पता कर लिया ऑडिटर ने, ऑडिटर ने पता कर लिया कि मैनेजमेंट क्या कर रहा है, मैनेजमेंट जो अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या कर रहा है, गोइंग कंसर्न बेसिस पे बना रहा है। ये, ये बता दूं यहाँ पे गोइंग कंसर्न अजम्पशन का मतलब क्या है। देखो स्टूडेंट को ये बात समझ नहीं आती। गोइंग कंसर्न अजम्पशन का मतलब है कि एंटिटी क्या कर रही है, अपने financial statement going concern basis पे बना रही है। एंटिटी अपने financial statement going concern basis पे बना रही है। तो ऑडिटर ऑडिटर ये पता करता है कि एंटिटी जो अपने financial statement going concern basis पे बना रही है वो करके एंटिटी सही काम कर रही है या गलत काम कर रही है। तो ऑडिटर ने सारी बातें पता कर ली कि ये सही काम कर रही है या फिर गलत कर रही है। तो गलत कब करती है बताओ, ऑडिटर को पता चलता है गलत कब कर रही है। इतना मैंने पूरा रीजन वीडियो में आपको पूरा समझा दिया। कब पता चलता है, ऑडिटर ने देखा कि मैनेजमेंट ने सारे के सारे इवेंट कंडीशन आइडेंटिफाई नहीं करे, या फिर मैनेजमेंट ने इवेंट कंडीशन तो आइडेंटिफाई कर लिए थे लेकिन कोई प्लान ही नहीं बनाया, तो ऑडिटर क्या बोल देता है कि मैनेजमेंट गलत कर रही है। लेकिन ऑडिटर ने देखा कि मैनेजमेंट ने सारे के सारे इवेंट कंडीशन आइडेंटिफाई कर लिए और उनके लिए प्लान भी बना दिया, तो ऑडिटर बोल देता है एंटिटी सही कर रही है। उसके बाद ऑडिटर क्या करता है, देखता है कि एंटिटी सही तो कर रही है गोइंग कंसर्न अजम्पशन में बना के अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट, लेकिन ऑडिटर ये भी देखता है फिर कि वहाँ पे कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी है कि नहीं, मतलब डाउट आ रहा है क्या, कोई खतरनाक डाउट आ रहा है क्या। तो ये हम कैसे पता लगाते हैं डाउट आ रहा है कि नहीं, कैसे पता लगाते हैं, ये एडिशनल प्रोसीजर करके जो अभी अभी हमने पढ़ी है, अभी अभी हमने पढ़ी है एडिशनल प्रोसीजर करके। क्या क्या करता है एडिशनल प्रोसीजर में, मैनेजमेंट के प्लान को इवैल्यूएट करता है, कैश फ्लो फोरकास्ट देखता है, सब्सिक्वेंट इवेंट देखता है, बस इतने से काम करता है, एकदम लॉजिकल है। और इनको याद करने में स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। क्यों? क्योंकि वो समझ के याद नहीं करते, उनको समझ ही नहीं आता पढ़ के, इस कारण से। अब आ जाओ, ऑडिटर ने सारी चीज चेक कर ली कि उसका गोइंग कंसर्न अजम्पशन अप्रोप्रिएट है या नहीं है, अगर अप्रोप्रिएट है तो मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है या फिर नहीं करती। तो उसके बाद क्या करना है, देखो अगर ऑडिटर ने कंक्लूड कर लिया कि एंटिटी का गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है, अप्रोप्रिएट है, लेकिन लेकिन वहां पे क्या है, मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है, मतलब एडिशनल प्रोसीजर लगाने के बाद ऑडिटर को पता चला कि क्या होती है वहां पे, मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है। तो ऑडिटर क्या करेगा, ऑडिटर ये डिटरमाइन करेगा। अब देखो पहले मैं समझा देता हूँ, उसके बाद बताऊंगा ये क्या करना ऑडिटर को। जब देखो एंटिटी का गोइंग कंसर्न अजम्पशन अप्रोप्रिएट है लेकिन वहां पे क्या है, बहुत खतरनाक डाउट आ रहा है, तो क्या होता है, फर्फ की रिक्वायरमेंट होती है कि मैनेजमेंट को क्या करना होता है, मैनेजमेंट को अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में बहुत सारे डिस्क्लोजर देने पड़ते हैं, सारी की सारी बात बतानी होती है यूजर्स को कि कौन कौन सी इवेंट कंडीशन आए, उनके रिगार्डिंग हमने क्या प्लान्स बनाए और हमारे क्या है, हमारे एंटिटी पर क्या है मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है, गोइंग कंसर्न पे क्या है मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है। ये सारी बातें मैनेजमेंट को क्या करनी होती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डिस्क्लोज करनी होती है। तो ऑडिटर का काम बस यही रहेगा, ऑडिटर ये चेक करेगा क्या मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये सारी की सारी बातें डिस्क्लोज कर दी, क्या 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 डिस्क्लोज करना रहता है, वो इवेंट कंडीशन जिनके कारण गोइंग कंसर्न पे खतरा आ रहा है, और फिर मैनेजमेंट ने क्या क्या प्लान बनाए, क्या क्या प्लान बनाए उनके रिगार्डिंग, और और फिर क्या क्या बताना रहेगा, ये भी बताना रहेगा, फिर भी क्या है हमारे गोइंग कंसर्न पे क्या है मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है। ये बातें क्या करनी होंगी, इनका डिस्क्लोजर देना पड़ेगा, यूजर्स को क्या करना पड़ेगा, डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। तो ऑडिटर चेक कर लेता है क्या मैनेजमेंट ने ये डिस्क्लोजर दिए हैं या फिर नहीं दिए, दिए हैं या फिर नहीं दिए। वो अगर नहीं देता डिस्क्लोजर तो बताओ ऑडिटर क्या देगा, मॉडिफाइड ओपिनियन देगा। अब एक और था कि ऑडिटर ने देखा, ऑडिटर ने कंक्लूड करा ऊपर वाली सारी प्रोसीजर करके, ऑडिटर ने रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर लगाई, ऑडिटर ने एडिशनल प्रोसीजर लगाई, ऑडिटर ने कंक्लूड करा कि एंटिटी की गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है, एकदम अप्रोप्रिएट है और वहां पे कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी भी नहीं है। तो ऐसे केस में ऑडिटर को कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे एक फालतू सी बात लिख दी कि अगर मान लो एएस या फिर इंडेक्स की रिक्वायरमेंट है, अगर मान लो एएस इंडेक्स बोलते हैं कि क्या कर दो, जो भी छोटे मोटे इवेंट्स कंडीशन हुए हैं, जो भी इवेंट्स अराइज हुए हैं उनको क्या कर दो, डिस्क्लोज कर दो, तो ऑडिटर देख लेगा कि वो डिस्क्लोज हुए हैं कि नहीं हुए। वैसे एकदम फालतू है ये वाला, इतना काम का नहीं है क्योंकि इस केस में ऑडिटर कुछ मेहनत नहीं करता। कौन से केस में, अगर एंटिटी का गोइंग कंसर्न अजम्पशन भी अप्रोप्रिएट है और कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी भी एग्जिस्ट नहीं करती, कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी भी एग्जिस्ट नहीं करती, इस केस में ऑडिटर डायरेक्टली क्या दे देता है, अनमोडिफाइड ओपिनियन दे देता है। तो ये हो गया ऑडिटर को क्या क्या करना है। अब आ जाओ रिपोर्टिंग। रिपोर्टिंग कैसे करेगा अपना ऑडिटर, ओपिनियन कैसे कैसे देगा रिपोर्ट में। तो सारे केस देखो इसमें। सबसे पहला केस, ऑडिटर ने देखा कि एंटिटी की एंटिटी की गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है, अप्रोप्रिएट है। गोइंग कंसर्न अजम्पशन अप्रोप्रिएट का मतलब कि एंटिटी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट किस पे बना रही है, गोइंग कंसर्न बेसिस पे, वो बनाकर एंटिटी एकदम सही काम कर दिया है। और वहां पे ऑडिटर ने देखा कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी अनसर्टेनिटी भी एक्सेप्ट नहीं करती, तो ऑडिटर डायरेक्टली क्या दे देगा, डायरेक्टली ऑडिटर क्या दे देगा, अनमोडिफाइड ओपिनियन। लेकिन ऑडिटर ने देखा कि एंटिटी की गोइंग कंसर्न अजम्पशन तो क्या है, अप्रोप्रिएट है, और वहां पे क्या होती है, लेकिन वहां पर क्या है, लेकिन एंटिटी के गोइंग कंसर्न पे क्या है, मटेरियल अनसर्टेनिटी है, मटेरियल डाउट आ रहा है। तो ऑडिटर देखेगा, ऑडिटर को बताओ क्या देखना रहता है, ऑडिटर को डिटरमाइन करना रहता है क्या मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, क्या मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये सारे डिस्क्लोजर दे दिए हैं या फिर नहीं दिए। ऑडिटर चेक करता है क्या मैनेजमेंट ने अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये सारे डिस्क्लोजर दिए हैं या फिर नहीं, ये ऑडिटर चेक करता है। तो ऑडिटर देखेगा कि मान लो मैनेजमेंट ने ये सारे के सारे डिस्क्लोजर दे दिए, तो बताओ ऑडिटर क्या दे देगा, अनमोडिफाइड ओपिनियन। अनमोडिफाइड ओपिनियन क्यों दे रहा है बताओ, क्यों दे रहा है, क्योंकि मैनेजमेंट ने सारे के सारे काम सही करे हैं। मैनेजमेंट ने देखो अपना financial statement going concern basis पे बना के सही काम करा है, और जो मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती थी वो भी मैनेजमेंट ने क्या कर दी, एकदम डिटेल में डिस्क्लोज कर दी। यानी मैनेजमेंट ने सारे के सारे काम सही कर दिए, मतलब जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो क्या कर दे रहे हैं, एकदम ट्रू एंड फेयर व्यू दे रहे हैं। तो बताओ ऑडिटर मॉडिफाइड ओपिनियन क्यों देगा, इस कारण से ऑडिटर क्या दे रहा है, अनमोडिफाइड ओपिनियन। लेकिन इस केस में ऑडिटर क्या एक्स्ट्रा काम करेगा, क्या, गोइंग कंसर्न पैरा। अब ये ऑडिटर क्यों देता है, ये ऑडिटर क्यों देता है, देखो इसको समझ जाओ। ये वैसे हम डिटेल में कहाँ देखते हैं, seven hundred, seven zero five, seven zero six में देखते हैं, मतलब ऐसे सेवन हंड्रेड की सीरीज में देखते हैं।
गोइंग कंसर्न पैरा ये ऑडिटर क्यों दे रहा है? देखो ऑडिटर ने क्या दिया है ऊपर देखो आप, ऑडिटर ने क्या दिया, अनमोडिफाइड ओपिनियन। अब जो यूजर्स होते हैं ना वो ऑडिटर पे विश्वास रखते हैं, अगर वो ऑडिटर पे विश्वास रखते हैं तो यानी वो ऑडिटर की रिपोर्ट पे भी विश्वास करते हैं। तो यूजर्स कभी कभी क्या करते हैं, वो देख लेते हैं हाँ भाई ऑडिटर ने क्या दिया है, अनमोडिफाइड ओपिनियन दिया है, तो वो क्या करते हैं एंटिटी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट एकदम ऊपर ऊपर से स्पीड से देखने लग जाते हैं। तो हो सकता है कि जब ये यूजर्स क्या करने लग जाएं, एंटिटी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट स्पीड स्पीड से देखने लग जाएं, तो हो सकता है कि यूजर्स ये जो एंटिटी ने डिस्क्लोजर दिए हैं, हो सकता है कि ये वो क्या कर दे, यूजर्स इन डिस्क्लोजर को स्किप कर दे, गलती से क्या कर दे, स्किप कर दे। इस कारण से ऑडिटर क्या कर देता है, एक गोइंग कंसर्न पैरा दे देता है अपनी रिपोर्ट में, और उसमें साफ साफ लिख देता है, यूजर्स को साफ साफ बोल देता है ड्रॉ अटेंशन, साफ साफ बोल देता है कि आप क्या करो एंटिटी के इस नोट नंबर, इस डिस्क्लोजर नंबर पे क्या करो आप अटेंशन दो, आप क्या करो इस नोट को तो गारंटी से देखना, ये बोल देता है ऑडिटर यूजर्स को। और फिर खुद भी क्या करता है, खुद भी लिख देता है कि एंटिटी में क्या क्या इवेंट कंडीशन हुए हैं जिनके कारण मटेरियल अनसर्टेनिटी आ रही है। मतलब यूजर्स को ये भी बता देता है कि एंटिटी ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, एंटिटी ने अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डिस्क्लोजर कहाँ पे दिया, यूजर्स को ये भी बता देता है और खुद भी बोल देता है, खुद भी बता देता है कि एंटिटी में क्या क्या इवेंट कंडीशन हुए हैं जिनके कारण मटेरियल अनसर्टेनिटी आ रही है, मटेरियल अनसर्टेनिटी आ रही है। और लास्ट में, लास्ट में यूजर्स को वापस से याद दिला देता है, वापस से याद दिला देगा कि देखो ये मत समझना कि मैंने गोइंग कंसर्न पैरा दिया है तो ये मत समझ लेना कि मेरा ओपिनियन मॉडिफाइड है, साफ साफ बोल देगा कि मेरा ओपिनियन क्या है, अनमोडिफाइड है। क्यों अनमोडिफाइड है? क्योंकि, क्योंकि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो क्या है, एकदम ट्रू एंड फेयर व्यू दे रहे हैं। अब देखो नेक्स्ट केस, ऑडिटर ने देखा कि एंटिटी की गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है, अप्रोप्रिएट है, और वहां पे मैं, लेकिन वहां पे क्या है, लेकिन वहां पे क्या है, वहां पे क्या है, गोइंग कंसर्न पे मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है। और एंटिटी ने क्या करा, एंटिटी ने ये डिस्क्लोजर दिए ही नहीं। एंटिटी को क्या करना पड़ता है बताओ, जब मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है तो एंटिटी को ये सब डिस्क्लोजर देने पड़ते हैं, लेकिन मैनेजमेंट था बेकार आदमी, उसने ये डिस्क्लोजर नहीं दिए, तो ऑडिटर सीधे क्या दे देगा, ऑडिटर सीधे क्या दे देगा, मॉडिफाइड ओपिनियन, ऑडिटर सीधे क्या दे देगा, मॉडिफाइड ओपिनियन दे देगा। फिर आया next case, if going concern assumption is inappropriate. Auditor को पता चला प्रोसीजर करने के बाद, कौन सी प्रोसीजर, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर और एडिशनल प्रोसीजर करने के बाद ऑडिटर को पता चला कि एंटिटी ने जो अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट किस बेसिस पे बनाया है, गोइंग कंसर्न बेसिस पे बनाया है, एंटिटी ने वो काम करके ही गलत काम किया है, एंटिटी ने अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट गोइंग कंसर्न पे बनाकर ही गलत काम किया है, तो ऑडिटर डायरेक्टली क्या दे देगा, ऑडिटर डायरेक्टली क्या दे देगा, एडवर्स ओपिनियन दे देगा, ऑडिटर डायरेक्टली क्या दे देगा, एडवर्स ओपिनियन दे देगा। अब देखो एक केस हो रहा है, ये आपके स्टडी मैट में नहीं है, मैं समझा भी नहीं रहा बस। तो ये स्टैंडर्ड भी हमारा कंप्लीट हुआ पूरा, हमने समझ लिया एकदम डिटेल में कि कैसे कैसे ऑडिटर करता है। अब आईसीए ने क्या कर रखा है, इन टॉपिक्स को ऊपर नीचे डाल रखा है और मैंने इनको क्या कर दिया, सीक्वेंस में लगा दिया कि ऑडिटर कैसे कैसे काम करता है, इस तरह से बता दिया जिससे कि आपको अच्छे से समझ आ जाए। और मैंने देखा है स्टूडेंट को इस स्टैंडर्ड में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहते हैं, उन्हें समझ ही नहीं आता कि गोइंग कंसर्न अजम्पशन अप्रोप्रिएट होने का मतलब क्या है, इनअप्रोप्रिएट मतलब होने का मतलब क्या है, उनको यही बात समझ नहीं आती, इस कारण से उनको ये स्टैंडर्ड याद भी नहीं होता। अब देखो कंसेप्ट बुक से देख लेते हैं, देखो फालतू बेसिक लिखा हुआ है कि क्या क्या होता है, डेफिनेशन वगैरह फालतू एफ आर की।
फिर आए ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑडिटर। देखो ऐसे कभी भी इस पे अलग से क्वेश्चन नहीं पूछता, लेकिन क्या करता है ऐसे ही कोई दूसरे क्वेश्चन पूछता है ना, उनमें क्या करता है ऑब्जेक्टिव क्या ऐसे ही एक या दो पॉइंट लिख देता है, उनका मन करता है तब कभी कभी लिख देता है। तो इसको बस रीड कर लेना, और अगर आपको याद आ जाए तो आप भी लिख देना, बस ये है इसमें। फिर देखो ये इवेंट कंडीशन आ गए जिससे कि डाउट आ सकता है, तो इनके एग्जाम्पल आपको देखने रहेंगे। इसमें फोर फाइव याद कर लेना, इसके अंदर फोर फाइव याद कर लेना, और इसमें कोई मेमोरी वर्ड वगैरह बनाने की नीड नहीं है, एकदम सिंपल पॉइंट है, पढ़ते याद हो जाएंगे। लास्ट वाले में थ्री फोर याद कर लेना। फिर आगे ऑडिटर क्या रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर करेगा, फिर आगे एडिशनल ऑडिट प्रोसीजर क्या करेगा, ये भी मैंने आपको पूरी बताई है। फिर जैसे एडिशनल ऑडिट प्रोसीजर कर ली ऑडिटर ने, तो उसके बाद बताओ ऑडिटर क्या करता है, ऑडिटर कंक्लूड कर लेता है कि अगर कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी नहीं है तो ऑडिटर क्या करेगा, ऑडिटर क्या करेगा, ऑडिटर फिर बस ये देख लेता है कि जो इवेंट कंडीशन थी वो एंटिटी ने डिस्क्लोज कर दी कि नहीं कर दी। लेकिन अगर मटेरियल अनसर्टेनिटी होती है तो मैनेजमेंट को कई सारे डिस्क्लोजर देने पड़ते हैं, तो ऑडिटर चेक करता है कि मैनेजमेंट ने वो सारे डिस्क्लोजर दिए हैं कि नहीं दिए। इसमें ये वाला इंपॉर्टेंट होता है, ये वाला ज़्यादा काम का नहीं है, ये ओनली रीड है, ये वाला जो है ना नो मटेरियल अनसर्टेनिटी, ये ओनली रीड है। फिर आगे रिपोर्टिंग कैसे करेगा, ये मैंने आपको सारी की सारी बता दी। तो देखो पहला केस था कि गोइंग कंसर्न अजम्पशन अप्रोप्रिएट है, उसके अंदर भी मैंने दो केस बताए थे कि पहला कोई केस कौन सा, गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है, अप्रोप्रिएट है, और मटेरियल अनसर्टेनिटी क्या करती है, एग्जिस्ट करती है, मटेरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है। तो इसमें दो केस बनाए थे कि एंटिटी या तो डिस्क्लोजर दे दे या फिर कोई डिस्क्लोजर ना दे। अगर एंटिटी डिस्क्लोजर दे देती है तो ऑडिटर क्या करता है, अनमोडिफाइड ओपिनियन देता है, लेकिन ऑडिटर क्या करता है, एक गोइंग कंसर्न पैरा भी देता है। क्या देता है, अपनी रिपोर्ट में एक गोइंग कंसर्न पैरा भी देता है, तो वो बता रखा है। फिर दूसरा है कि एंटिटी डिस्क्लोजर ही ना दे तो ऑडिटर क्या देता है, तो ऑडिटर क्या देता है, सीधे सीधे एडवर्स ओपिनियन दे देता है। और एडवर्स ओपिनियन देता है तो ऑडिटर को क्या करना पड़ता है, उसके रीजन भी बताने पड़ते हैं। आप बोलोगे सर ये क्या है, तो ये हम कहाँ देखते हैं, रिपोर्टिंग वाले चैप्टर में देखते हैं कि ऑडिटर जब एडवर्स ओपिनियन देता है तो उसको क्या करना पड़ता है, उसके रीजन भी बताने पड़ते हैं। तो रीजन कहाँ बताता है वो, basis for adverse opinion section में। फिर देखो एक केस हमने देखा था कि जब एंटिटी का गोइंग कंसर्न अजम्पशन ही क्या हो, इनअप्रोप्रिएट हो, एंटिटी जो अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट गोइंग कंसर्न में बना रही है वही इनअप्रोप्रिएट हो, तो डायरेक्टली ऑडिटर क्या देता है, डायरेक्टली ऑडिटर क्या देता है, एडवर्स ओपिनियन। अब देखो ये मैंने आपको नहीं बताया स्पेशल केस, ये क्या है, management unwilling to make assessment, कि मैनेजमेंट क्या नहीं करता, अपना मेन काम ही नहीं करता, मैनेजमेंट असेसमेंट ही नहीं करता गोइंग कंसर्न का, मैनेजमेंट मना कर देता ऑडिटर को, मैं तो असेसमेंट ही नहीं करूँ, बता तू क्या कर लेगा, तो ऑडिटर क्या कर देगा, ऑडिटर सीधे क्या दे देगा, डिस्क्लेमर ऑफ ओपिनियन। बताओ डिस्क्लेमर क्यों दे रहा है, क्योंकि ऑडिटर अब एविडेंस ही गैदर नहीं कर पाएगा, जब एविडेंस ही गैदर नहीं कर पाएगा तो ऑडिटर सीधे क्या देगा, डिस्क्लेमर ऑफ ओपिनियन। वो डिस्क्लेमर क्यों दे रहा है, क्वालिफाइड क्यों नहीं दे रहा है, डिस्क्लेमर इसलिए दे रहा है क्योंकि बहुत बड़ा मैटर है, गोइंग कंसर्न का असेसमेंट करना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अगर यही मान लो खराब एंटिटी का गोइंग कंसर्न ही खराब है तो एंटिटी के पूरे के पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में गड़बड़ी होगी, इस कारण से ऑडिटर डिस्क्लेमर दे रहा है। तो ये स्टैंडर्ड भी कंप्लीट हुआ और ये कैटेगरी का स्टैंडर्ड है। अब आ जाओ नेक्स्ट स्टैंडर्ड जो कि एकदम सी कैटेगरी है, SA 580 रिटर्न रिप्रेजेंटेशन, दो मिनट में हो जाएगा हमारा। देखो SA 580 रिटर्न रिप्रेजेंटेशन, वो स्टैंडर्ड पढ़ने जा रहे हैं अब हम, ये सी कैटेगरी का है और जो हर स्टैंडर्ड में कूद के आ रहा था उस स्टैंडर्ड के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जो हर स्टैंडर्ड में कूद कूद के आ रहा था। तो देखो सबसे पहले वही फालतू डेफिनेशन, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन क्या है, आपको पता है कि ये होता है रिटर्न स्टेटमेंट, मतलब ऑडिटर क्या करता है, लिखवा करके लेता है, किससे लेता है, मैनेजमेंट से टीसीडब्ल्यू से ऑडिटर लिखवा करके लेता है। क्यों लिखवा के लेता है ऑडिटर? ताकि वो ऑडिटर क्या कर पाए, अपने अदर ऑडिट एविडेंस को क्या कर पाए, सपोर्ट कर पाए और कुछ मैटर्स कंफर्म कर पाए। बस ये इसकी डेफिनेशन है। अब यहाँ पे ऑब्जेक्टिव भी दे रखे हैं कि ऑडिटर रिटन रिप्रेजेंटेशन लेता क्यों है, क्यों लेता है, तो वही बात वापस से लिख दी। ऑडिटर क्या कर पाए, अपने ऑडिटर ने जो अदर ऑडिट एविडेंस गैदर करे उनको सपोर्ट कर पाए और कुछ मैटर्स कंफर्म कर पाए। ये मैटर्स कौन से हैं, कौन से मैटर्स कि टीसीडब्ल्यू ने अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल कर दी है। एक कौन से मैटर की बात हो रही है, जैसे 200 में हम ऐसे 200 के अंदर हम क्या देखते हैं, मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यू की जो रेस्पॉन्सिबिलिटी देखते हैं ना उसकी बात हो रही है। बताओ मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यू की क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एज पर एफआरएफ बनाने की रेस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है? मैनेजमेंट की रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ऑडिटर की नहीं होती। तो ऑडिटर उन्हीं की रिगार्डिंग क्या कर रहा है, उन्हीं की रिगार्डिंग ऑडिटर क्या करता है, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन मांगता है। ऑडिटर बोलता है मैनेजमेंट को कि लिख करके दे, लिख करके के दे कि तूने financial statement as per FRF बनाए हैं, उन पे तूने इंटरनल कंट्रोल्स लगाए हैं और जो भी इंफॉर्मेशन मेरे को रिक्वायर्ड थी ऑडिट करने के लिए सारी की सारी तूने मुझे प्रोवाइड करी है, सारी की सारी तूने मुझे प्रोवाइड करी है। ये बात ऑडिटर बोलता है मैनेजमेंट को कि ये लिख करके दे मुझ, दे मुझको। फिर इसमें एक ऑब्जेक्टिव और देखा है, to respond to written representation. आप बोलोगे इसका मतलब क्या है कि to respond to written representation, इस ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या है? तो ये ऑब्जेक्टिव हमें बाद में पता चलेगा जब हम आगे के टॉपिक पढ़ लेंगे। तो इसको अभी बस इधर ही रोको, इस, इस वाले पॉइंट को कि to respond to written representation ये कैसे होगा, तो इसको भी इधर ही भूल जाओ। अब देखो next topic, written representation as audit evidence. क्या ऑडिटर रिटन रिप्रेजेंटेशन को ऑडिट एविडेंस के रूप में यूज कर सकता है क्या, ये बताओ। क्या ऑडिटर रिटन रिप्रेजेंटेशन को ऑडिट एविडेंस के रूप में यूज कर सकता है क्या? तो ये तो मैंने आपको बताया ही है बार बार कि रिटन रिप्रेजेंटेशन क्या है, सपोर्टिव एविडेंस है, कभी भी ऑडिटर इसको अपने ऑडिट एविडेंस के रूप में यूज नहीं कर सकता। ये बात देखो उन्होंने वापस से लिख दी कि रिटन रिप्रेजेंटेशन अदर एविडेंस का सब्स्टिट्यूट नहीं हो सकता, कि एक ऑडिटर कभी भी ये नहीं सोच सकता कि देखो मैंने क्या करा है, मैंने मैनेजमेंट से रिटर्न रिप्रेजेंटेशन तो ले ली, तो मैं क्या करूंगा, मैं तो ऑडिट एविडेंस गैदर ही नहीं करूंगा। तो ऐसी बात ऑडिटर कभी भी नहीं सोच सकता, ऐसी गंदी बात ऑडिटर कभी भी नहीं सोच सकता। अगर ऑडिटर रिटर्न रिप्रेजेंटेशन ले लेता है तो भी ऑडिटर को क्या करना पड़ेगा, अदर ऑडिट एविडेंस ऑडिटर को गैदर करने ही पड़ेंगे। फिर आया डेट एंड पीरियड, ये भी एकदम सिंपल है कि बताओ ऑडिटर रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लेगा कब। अभी तक आपको लग रहा होगा कि ऑडिटर रिटर्न रिप्रेजेंटेशन सबके अलग अलग लेगा, जैसे जैसे हुई अकाउंटिंग एस्टिमेट्स के अलग लेगा, रिलेटेड पार्टी के अलग लेगा, गोइंग कंसर्न के अलग लेगा, सब्सिक्वेंट इवेंट्स के अलग लेगा। तो ऐसा नहीं होता। ऑडिटर सारी बातों की जिन जिन की रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लेनी होती है सारी बातों की रिटर्न रिप्रेजेंटेशन एक बार ही लेता है। और वो कब लेता है, as near as practicable to but not after the date of auditor report. मतलब जब ऑडिटर अपनी रिपोर्ट बनाता है ना, जैसे हमने एग्जाम्पल लिया था लास्ट स्टैंडर्ड में, क्या लिया था हमने एग्जाम्पल ऑडिटर रिपोर्ट का थर्टी फर्स्ट में, कि ऑडिटर अपनी रिपोर्ट कब साइन करे थर्टी फर्स्ट में। तो ऑडिटर जो रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लेगा ना मैनेजमेंट से कब लेगा, ऑडिट रिपोर्ट जो साइन करने के आसपास, जिस दिन ऑडिटर अपनी रिपोर्ट को साइन कर रहा है उस उस दिन के आसपास लेगा, लेकिन कब नहीं ले सकता, after the date of auditor report. मतलब जिस दिन ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट साइन कर दी उसके बाद नहीं ले सकता ऑडिटर कोई रिटर्न रिप्रेजेंटेशन। जिस दिन ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट साइन कर दी उसके बाद ऑडिटर कोई भी रिटर्न रिप्रेजेंटेशन नहीं ले, नहीं ले सकता, उससे पहले पहले लेगा। मतलब ऑडिटर अपनी ऑडिट रिपोर्ट को साइन करने से दो चार दिन पहले, दो चार दिन पहले क्या करेगा, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लेगा। आप बोलोगे सर ऐसा क्यों होता है कि ऑडिट रिपोर्ट के आसपास ली जाती है, इसलिए या ऐसा इसलिए होता है, क्यों क्यों होता है, क्योंकि ऑडिटर को सब्सिक्वेंट इवेंट की रिगार्डिंग भी, ऑडिटर को सब्सिक्वेंट इवेंट के रिगार्डिंग भी क्या लेनी होती है, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लेनी होती है। इस कारण से, इस कारण से ऑडिटर क्या करता है, ऑडिट रिपोर्ट के आसपास ही रिटर्न रिप्रेजेंटेशन देता है। अब आया एकदम फालतू टॉपिक पीरियड, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है लेकिन बातें एकदम फालतू लिखी, एकदम सिंपल सी बातें लिखी है इसके अंदर। पीरियड की भी रिटर्न रिप्रेजेंटेशन कौन से पीरियड के लिए लेगा, कि कौन से पीरियड के लिए ऑडिटर रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लेगा। तो बोला गया कि जिस पीरियड को ऑडिटर अपनी रिपोर्ट में रेफर कर रहा है, जिस पीरियड को ऑडिटर अपनी रिपोर्ट में रेफर कर रहा है उस पूरे पीरियड के लिए लेगा। भाई जिस पीरियड को, जिस पीरियड के लिए ऑडिटर क्या कर रहा है, अपनी पूरी रिपोर्ट बना रहा है, जिस पीरियड के लिए ऑडिटर अपनी पूरी रिपोर्ट बना रहा है उस पूरे पीरियड के लिए लेगा रिटर्न रिप्रेजेंटेशन। सिंपल सी बात है। अब देखो यहाँ पे कुछ बातें बताई कि मान लो करंट मैनेजमेंट कि जिससे ऑडिटर क्या कर रहा है, जिससे ऑडिटर रिटर्न रिप्रेजेंटेशन ले रहा है, मान लो वह आपको होल पीरियड के लिए रिटर्न रिप्रेजेंटेशन नहीं देता, करंट मैनेजमेंट आपको मना कर देता है, बोलता है कि मैं तो आपको पूरे पीरियड ऑडिटर को मना कर देता है करंट मैनेजमेंट कि तो मैं, मैं तो तेरे को, मैं तो तेरे को पूरे पीरियड के लिए रिटर्न रिप्रेजेंटेशन नहीं दूंगा। अब इसने इसका रीजन क्या बताया, ये बोलता है मैनेजमेंट कि देखो मैं इसलिए नहीं दे रहा क्योंकि मैंने तो अभी भी जनवरी में ज्वाइन करा है, और ये मैनेजमेंट बोलता है कि मैं तो अभी अभी आया हूँ इस एंटिटी में, पहले कोई दूसरा मैनेजमेंट का बंदा था, इस कारण से मैं तेरे को पूरे पीरियड के लिए रिटर्न रिप्रेजेंटेशन नहीं दूंगा, ऐसा बोलता है। तो आईसीए ने बोला, यहाँ पे बोले स्टैंडर्ड ने, स्टैंडर्ड ने बोला कि ऐसा बोलने से, ऐसा बोलने से मैनेजमेंट की रेस्पॉन्सिबिलिटी कम नहीं होगी, ऐसा बोलने से मैनेजमेंट की रेस्पॉन्सिबिलिटी कम नहीं होगी। इस करंट मैनेजमेंट के बंदे को, इस करंट मैनेजमेंट के बंदे को पूरे पीरियड के लिए ही, पूरे पीरियड के लिए ही रिटर्न रिप्रेजेंटेशन देनी पड़ेगी। तो देखो यही बात बोल दी कि ऑडिटर को क्या करना है, ऑडिटर को पूरे पीरियड के लिए ही क्या कर लेनी है, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लेनी है। ऑडिटर को इस मैनेजमेंट के आदमी पर ध्यान नहीं करनी, इसको पूरे पीरियड के लिए ही रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लेनी है। फिर बता दिया कि रिटर्न क्या कैसे होगी, लेटर के रिप्रेजेंटेशन लेटर के फॉर्म में होगी। ये हमने देख लिया डेट एंड पीरियड। अब आ जाओ next topic, doubt as to reliability of written representation. हमने एक ऑब्जेक्टिव देखा था ऑडिटर का, कौन सा, जो कि हमने वहां पे छोड़ दिया था, to respond to written representation. इसकी बात होने जा रही है यहाँ पे कि ऑडिटर ने क्या कर लिया, मैनेजमेंट से रिटर्न रिप्रेजेंटेशन ले ली, ऑडिटर ने क्या कर लिया, मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यूजी से रिटर्न रिप्रेजेंटेशन ले ली, लेकिन ऑडिटर को क्या लग रहा है, लेकिन ऑडिटर को मैनेजमेंट की टीसीडब्ल्यूजी की इंटीग्रिटी पर, कॉम्पिटेंस पर या डिलीजेंस पे क्या आ रहा है, डाउट आ रहा है। मैनेजमेंट ऑडिटर ने क्या ले ली, मैनेजमेंट से टीसीडब्ल्यूजी से रिटर्न रिप्रेजेंटेशन तो ले ली, लेकिन ऑडिटर को मैनेजमेंट की टीसीडब्ल्यूजी पर, मैनेजमेंट की टीसीडब्ल्यूजी की ईमानदारी पर डाउट आ रहा है। ऑडिटर को लग रहा है कि मैनेजमेंट के बंदे, टीसीडब्ल्यूजी के बंदे चोर आदमी है। ऑडिटर को लग रहा है कि मैनेजमेंट के बंदे हैं ये क्या है, बिल्कुल भी कॉम्पिटेंट नहीं है, इनमें बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है। या फिर ऑडिटर को लग रहा है कि जो मैनेजमेंट के बंदे हैं, टीसीडब्ल्यूजी के बंदे एकदम आलसी बंदे हैं, एकदम आलसी बंदे हैं, उसे लग रहा है कि इन्होंने रिटर्न रिप्रेजेंटेशन हवा में बना के दी है। ऑडिटर को अगर ऐसा लगता है तो उसके बाद ऑडिटर क्या होता है, जैसे ऑडिटर को इन पर डाउट आता है, जैसे ऑडिटर को मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यूजी की इंटीग्रिटी, कॉम्पिटेंस या डिलीजेंस पे डाउट आता है, तो वैसे ही ऑडिटर को क्या हो जाएगा, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन की रिलायबिलिटी पे भी डाउट आ जाएगा। वैसे ही ऑडिटर को क्या हो जाएगा, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन की रिलायबिलिटी पे भी डाउट आ जाएगा। और जैसे ही उसको डाउट आएगा ना रिटर्न रिप्रेजेंटेशन पे, तो ऑडिटर अगला काम क्या करेगा, ऑडिटर क्या करेगा, चेक करेगा कि रिटर्न रिप्रेजेंटेशन में मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यूजी ने जो लिख करके दिया है और जो अदर ऑडिट एविडेंस मैंने गैदर करे हैं, क्या, क्या ये आपस में मेल खा रहे हैं क्या, ये ऑडिटर चेक करेगा। ऑडिटर ने देखा कि आपस में मेल नहीं खा रहे, ऑडिटर ने देखा कि रिटर्न रिप्रेजेंटेशन और अदर ऑडिट एविडेंस आपस में मेल नहीं खा रहे, तो ऑडिटर बोल देगा कि रिटर्न रिप्रेजेंटेशन क्या है, बिल्कुल भी रिलायबल नहीं है। ऑडिटर साहब बोल देगा क्या है, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन बिल्कुल भी रिलायबल नहीं है। ऑडिटर क्या कर लेगा, मॉडिफाई ओपिनियन दे देगा। ऑडिटर क्या कर देगा, मॉडिफाई ओपिनियन दे देगा। अब नेक्स्ट टॉपिक हो रहा है, ये भी एकदम ईजी है। क्या बोलता है कि अगर मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यूजी ऑडिटर को रिटर्न रिप्रेजेंटेशन देते नहीं है, ऊपर वाले केस में तो क्या था कि मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यूजी ऑडिटर को रिटर्न रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं लेकिन ऑडिटर को डाउट आ रहा है। इस इस केस में क्या हो रहा है कि मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यूजी एकदम ही चोर आदमी, एकदम ही गंदे आदमी है, ये इसको रिटर्न रिप्रेजेंटेशन ही बना के नहीं दे रहे, ऑडिटर को रिटर्न रिप्रेजेंटेशन नहीं दे रहे। तो इस केस में ऑडिटर क्या करेगा, सबसे पहले मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यूजी के पास जाके डिस्कस करेगा, इनको बोलेगा भी तेरे तेरा काम है रिटर्न रिप्रेजेंटेशन बना के देना, तुम्हारा काम है। अगर मान लो फिर भी मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यू के बंदे, ये चोर आदमी, फिर भी अगर मान लो ऑडिटर को रिटर्न रिप्रेजेंटेशन नहीं देते तो ऑडिटर क्या करेगा, तो ऑडिटर रिवैल्यूएट करेगा इंटीग्रिटी, मतलब ऑडिटर को पता चल जाएगा कि ये क्या है, एकदम चोर आदमी है, कि ये दोनों क्या है, एकदम चोर आदमी, मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यू के लोग क्या है, एकदम चोर आदमी है। और फिर ऑडिटर क्या कर देगा, अपना ओपिनियन मॉडिफाई कर देगा। बस इतना सा काम करना है कि मान लो मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यू के लोग ऑडिटर को रिटर्न रिप्रेजेंटेशन नहीं ले नहीं दे रहे, रिटर्न स्टेटमेंट नहीं दे रहे, तो ऑडिटर उनको जाके बोलेगा कि भाई मुझको रिटर्न स्टेटमेंट दो। उसके बाद भी अगर वो नहीं देते तो ऑडिटर को पता चल जाएगा कि ये बिल्कुल भी ईमानदार लोग नहीं है, तो ऑडिटर क्या दे देगा, मॉडिफाई ओपिनियन। तो ये लो, ये स्टैंडर्ड हमारा कंप्लीट हुआ, एकदम छोटा सा स्टैंडर्ड है। इसको भी कंसेप्ट बुक से दिखा देता हूँ। वही रिटर्न रिप्रेजेंटेशन के बारे में लिखा है, बेसिक लिखा रखे हैं, फिर ऑब्जेक्टिव लिखा है ऑडिटर के कि रिटर्न रिप्रेजेंटेशन देता क्यों है, फिर आया क्या ऑडिट एविडेंस के रूप में यूज़ कर सकता है कि नहीं कर सकता, फिर आया डेट पीरियड की कब लेनी है, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, इसमें डेट और पीरियड। और फिर आया डाउट, अगर उसे डाउट आ जाता है तो ये भी इंपॉर्टेंट होता है। और फिर आया कि अगर मानो रिटर्न रिप्रेजेंटेशन देते नहीं है तो ये भी इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन ये पूरा स्टैंडर्ड ही क्या है, ये पूरा स्टैंडर्ड क्या है, सी कैटेगरी है। ये स्टैंडर्ड क्या है, सी कैटेगरी है। तो इसको करना भी आपको तो एकदम लास्ट में करना और एकदम स्पीड से करना समझ के। तो ये भी हमारा कंप्लीट हो गया। और मैंने आपको आज दो स्टैंडर्ड बहुत बड़े बड़े करवा दिए, 560, 570 बहुत इंपॉर्टेंट थे, उनको एकदम डिटेल में बताया है जिससे कि अच्छे से समझ आ जाए। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much, Hare Krishna.